तो आज मैं खेलने जा रहा हूँ 500 Days In Motel Manager Simulator, जहाँ पर अभी तक ऐसा कुछ भी नहीं है इस गेम को मैंने कंप्लीट नहीं किया हो या फिर अचीव नहीं किया हो। सबसे पहले तो इस टूटी फूटी होटल को मैंने 5 स्टार माइनी होटल बना दिया। उसी के साथ इस टूटी फूटी दुकान को भी मैंने 0 स्टार से 5 स्टार सुपर मार्केट बना दिया। मैंने यहाँ पर इतने सारे सामान रख दिया कि अभी मेरा गेम भी लैग करने लग गया। उसके बाद यहाँ पर जितनी भी अपग्रेड्स थे वो सारे मैंने कर दिया था। Gas station, warehouse, staff room, advertisement, bus parking, pay phones और ऊपर से जितने भी कमरे थे वो भी मैंने खरीद लिया। इसका मतलब जो भी अपग्रेड्स थे वो सब कुछ मैंने कर दिया है, लेकिन बस एक चीज बच गया, वो ये है कि मैंने अभी तक इन रूम्स को कंप्लीट नहीं किया। तो इस 100 डेज में मैं वही कंप्लीट करने वाला हूँ। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस जैसे कि तुम सब लोगों को पता ही है, मैंने यहाँ पर सिक्सटीन्थ रूम तक बना दिया। जैसे कि तुम लोग देख सकते हो ये रूम तो बन चुका है, लेकिन यहाँ पर सेवनटीन्थ रूम से मेरे को बनाना बाकी रह गया। वैसे तो ज्यादा रूम्स बचे नहीं है, सिर्फ ये जो आखिरी 4 रूम्स बचे हैं ना, इसी को मेरे को पूरी तरीके से कंप्लीट करना है। फिर उसके बाद ये गेम पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन अभी जैसे कि तुम लोग देख पा रहे हो मेरा गेम काफी लैग कर रही है, वो क्योंकि मेरे दुकान में ना मैंने इतने सारे सामान लगा दिया। ये ऐसा क्यों है? इसको तो मैंने यहाँ पर लगाया ना, शायद मैंने इधर ऐसे गलती से लगा दिया होगा। यहाँ पर इतने सारे सामान है ना, देख सकते हो मेरा गेम काफी लैग कर रही है यार। तो सबसे पहले मेरे को ना इसको ठीक करना पड़ेगा। मैंने अपने स्टोर को फिलहाल क्लोज करके रखा है। मैं एक काम करता हूँ, इसे ओपन कर देता हूँ। मेरे को ऐसा लगता है कि थोड़े बहुत सामान ना बिक जाएंगे ना तो लैग उतना नहीं रहेगा। तो फिलहाल मैं एक काम करता हूँ, सबसे पहले अपने शॉप को ओपन कर देता हूँ। वैसे अपने मोटल में भी सारे रूम्स अभी रेडी हो चुके हैं। वैसे तो ये 4 रूम्स अभी मेरे को बनाने बाकी रह गया। तो मैं एक काम करता हूँ, मोटल को भी ओपन कर देता हूँ। तो गाइस फिलहाल यहाँ पर कुछ कस्टमर्स आ चुके हैं। मैं एक काम करता हूँ, इनको क्या है कि फिलहाल कमरा दे देता हूँ, 24 आवर्स के लिए चाहिए। चलो बढ़िया, मैंने इनको रूम दे दिया। मेरे हिसाब से यार गेम कुछ ज्यादा ही लैग कर रही है। मैं अपनी ग्राफिक्स को थोड़े से डाउन कर देता हूँ, मेरे हिसाब से तब थोड़ी बहुत ठीक होगा। हाई पे रखते हैं। चलो हाँ, मेरे हिसाब से अभी भी थोड़ा सा लैग तो हो ही रही है, लेकिन पहले से थोड़ा सा बेटर है ऐसा मेरे को लग रहा है। फिलहाल तो मैं इनको कमरा दे देता हूँ। चलो 36 आवर्स के लिए चाहिए। I think इन रूम्स को भी मेरे को वापस रिनोवेट करना पड़ेगा। यहाँ पर देख सकते हो सिर्फ 54 का ही बोनस मिल रही है। वैसे यहाँ पर क्या है कि मैंने काफी सारे सस्ते सामान रखे हैं, जैसे कि तुम लोग देख सकते हो इस सिंक का मेरे को कुछ भी नहीं मिल रही है, और यहाँ पर टॉयलेट में भी कुछ भी नहीं, हीटर में भी कुछ भी नहीं। तो ये रूम को मेरे को रिनोवेट करना पड़ेगा। फिलहाल तो मैं इनको कमरा दे देता हूँ। वैसे अभी तो फ्यूल भी ऑलमोस्ट खत्म होने ही वाली है, तो मैं काम करता हूँ फ्यूल को ऑर्डर कर देता हूँ। तो गाइस फिलहाल मेरे दुकान में भी यहाँ पर काफी अच्छे से सेल्स हो रही है। यहाँ पर देख सकते हो कितने सारे कस्टमर्स आ रहे हैं। मेरे हिसाब से अभी भी क्या है कि लैग ना काफी ज्यादा हो रही है। मैं जैसे अपने दुकान के पास जा रहा हूँ तो और भी ज्यादा लैग हो रही है। लेकिन मेरे को एक चीज समझ में नहीं आ रहा, यहाँ पर देख सकते हो फ्यूल भरने के लिए कोई भी आया ही नहीं, पता नहीं क्या हो गया। मेरे हिसाब से लैग की वजह से यहाँ पर ज्यादा व्हीकल्स भी नहीं हो रहे जितना मेरे को लगता है।
अगर ऐसा चलेगा तो काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो जाएगा हमारा तो। ओके तो फिलहाल बस आखिरी रूम बची है मैडम, आपको तो 96 आवर्स के लिए चाहिए। चलो यहाँ पर 600 डॉलर्स मेरे को ऐसे ही मिल जाएंगे और ऊपर से यहाँ पर देख सकते हो 200 रुपया का मेरे को सिर्फ बोनस मिल रही है। तो मैं इनको कमरा जो है दे देता हूँ। तो अभी जितने भी रूम्स थे ना वो सब मैंने दे दिया है और यहाँ पर मेरे को काफ़ी अच्छे से पैसे भी मिल चुके हैं। बाकी ये चार रूम्स तो मेरे को अभी भी बनाना है। यहाँ पर एड्स में कुछ पैसे बने हैं, इसे मैं कलेक्ट कर लेता हूँ। यार वैसे तुम लोगों में से कुछ लोग कमेंट कर रहे हैं अगर मैं बस स्टैंड पे लगाऊंगा ना तो मेरे को ज़्यादा पैसे मिलेंगे। फिलहाल मैं एक काम करता हूँ, ये जो यूट्यूब वाला है ना इसे मैं बाहर रखने की कोशिश करता हूँ। वैसे मेरे को सिक्सटी डॉलर्स दे रही है। अरे यार आप अभी आया, रूम तो नहीं है, जितने भी रूम्स अवेलेबल थे वो तो मैंने दे दिया आपको तो। अरे यार इनको देनी चाहिए थी, 96 आवर्स के लिए चाहिए था और वो भी डबल बेड वाला चाहिए था। मेरे हिसाब से इनको दे देते ना तो मेरे को काफ़ी अच्छे से पैसे मिल जाते। मैं एक काम करता हूँ, इनको वेट करने के लिए बोलता हूँ। मैं एक बार चेक कर लेता हूँ, कोई भी रूम इतना जल्दी चेकआउट तो नहीं होने वाला, क्योंकि अभी अभी तो मैंने सारे रूम्स दिया है। ओके आपको भी रूम चाहिए? अरे यार ये देखो वेयर हाउस में अपना ये हो रही है। ये ये चोर लोग बार बार आते ही जाते हैं, पता नहीं कहाँ से आते हैं, कहाँ पर है। इतना जल्दी चोरी करने के लिए भी चला गया क्या? यार ये कहाँ पर दिखाई क्यों नहीं दे रहा? ओके इनका गेट अवे व्हीकल तो यहाँ पर है। यार सबसे पहले इसको तोड़ो यार। ये देखो ये लड़की एकदम आराम से बैठी, मेरे को दिख गया, मेरे को दिख गया। मैं अगर उससे ही मार देता ना तो पूरा खेल ही खत्म हो जाता। ले भाई ले तू। भाई यार एकदम सूट वूट पहनकर, टोपी वोपी पहनकर क्या किया यार, एकदम एक कस्टमर बनकर आया था। और भाई सब ग्लासेस के बॉक्सिंग, भाई सब सारे के सारे महंगे सामान लेकर भाग रहा था। एकदम सही टाइम पे पकड़ लिया मैंने तो। फिर फिलहाल अभी ये सारे सामान मैं इसके अंदर रख देता हूँ। यार वैसे मैं एक बात बोलूँ, गेम तो बहुत ज़्यादा लैग कर रही है। मैं जैसे अपने दुकान के पास आ रहा हूँ तो और भी ज़्यादा लैग हो रही है। मेरे हिसाब से मेरे पास बैरल्स नहीं है, तो अभी मेरे को बैरल्स ऑर्डर करने पड़ेगा। वैसे वेयर उसमें होने चाहिए, हाँ है, मेरे को लगा था, मैंने ऑर्डर किया था पिछली बार। तो फिलहाल इसकी लाश को अंदर डालते हैं और एसिड भी डाल देता हूँ। मेरे हिसाब से अगर सेल्स अच्छे से हो जाएंगे ना तो लैग भी मेरे को ऐसा लग रहा है कि ख़त्म हो जाएगा। तो सबसे पहले ना इस ऐड को मैं इसके अंदर रख देता हूँ ऐसे। चलो मेरे हिसाब से अभी ये फिट हो चुका है। तो अभी इसको ना मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर लगा देता हूँ या फिर दुकान के पास भी रख सकता हूँ, बस स्टॉप पे लगाते हैं। वैसे भी तुम लोगों ने बताया कि बस स्टॉप में बहुत सारे लोग आते हैं और देखते हैं, तो मैं भी एक काम करता हूँ यहाँ पर लगा देता हूँ। और आप भी जल्दी से सब्सक्राइब कर देना, हंड्रेड के होने में बहुत ज़्यादा क्लोज है, बस कुछ ही सब्सक्राइबर्स बच गए, तो जल्दी से कंप्लीट कर दो। तो फिलहाल तो मेरे को एक और चीज़ चेक करना है, क्या अभी पैसे बढ़े कि नहीं या फिर उतना ही थे। फिलहाल तो मैं एक बार चेक कर लेता हूँ एड्स पे। यार ये देखो यार सिक्सटी डॉलर्स ही दे रहा था, तो अभी भी वो सिक्सटी डॉलर्स ही दे रहे हैं। तुम लोगों ने बताया था कि भाई ज़्यादा पैसा मिल जाएंगे, मेरे हिसाब से ऐसा कुछ नहीं होता है। तो गाइस अभी फिलहाल तो मेरे को ये रूम को कंप्लीट करना है। वैसे सबसे पहले यहाँ पर मेरे को पेंटिंग कंप्लीट करना पड़ेगा और साथ में मैं एक बार चेक कर लेता हूँ। ओके मेरे पास बेड है और बेडशीट्स भी है, ब्लैंकेट्स भी है, पिलोस भी है। चलो मेरे पास डोर्स भी है तो ये भी मेरे को खरीदने की जरूरत नहीं। सीलिंग लैंप्स आई थिंक मैंने ऑलरेडी लगा दिया। हाँ ये देखो सीलिंग लैंप्स वैसे भी मैंने ऑलरेडी लगा दिया। और ऊपर से मेरे पास बाथ टब भी है, सिंक भी मेरे पास है, टवल्स भी है, टॉयलेट भी मेरे पास है, तो टॉयलेट पेपर्स भी है, लेकिन ये मेरे को ऑर्डर करने पड़ सकती है, ये जल्दी खत्म हो जाते हैं। फिलहाल हीटर्स भी है, तो मतलब ये जो चीज है ना ये मेरे पास है। और बाकी ओके कर्टन्स भी मेरे पास है। ओके चलो बढ़िया, चेयर्स भी मेरे पास है, room lamps I think room lamps मेरे को ऑर्डर करने पड़ सकते हैं। और table, desk, closet, drawer, electric जो भी सामान है, कारपेट्स, ओके ग्लास भी मेरे पास है। तो टेबल से जो भी सामान है ना वो मेरे पास नहीं है, वो मेरे को ऑर्डर करने पड़ेंगे सबसे पहले। तो फिलहाल तो वो मैं मंगवा देता हूँ। तो टेबल कौन सा वाला मंगवाए, वैसे सबसे ज्यादा तो महंगा वाला यही है, लेकिन ये तो बहुत नॉर्मल लगता है। मैं इस बार सोच रहा हूँ और भी बढ़िया बढ़िया टेबल्स को यूज करते ये वाला एक ले लेता हूँ, साथ में ये भी एक ले लेता हूँ। इतने टेबल्स आई थिंक काफी होंगे, दो बढ़िया होगा। टीवी के लिए भी मैं एक ले ले रहा हूँ। वैसे डेस्क में चाहूँ तो ये भी एक ले सकता हूँ। हाँ एक काम करते ये वाला डेस्क मैं ले लेता हूँ। मेरे हिसाब से मेरे को चेयर्स चाहिए होंगे। आई थिंक मेरे पास काफी सारे चेयर्स है, लेकिन मैं ये व्हाइट वाली चेयर लेने वाला हूँ। ये क्या है कि इस टेबल को काफी अच्छे से सूट होती है। और क्लोजर्स भी चाहिए होंगे। मैं इस बार सोच रहा हूँ कि व्हाइट थीम लगाते हैं तो ये वाला ऑर्डर करता हूँ। और साथ में ड्रॉर्स भी ये वाला ऑर्डर कर देते हैं। इलेक्ट्रिक के लिए एसी चाहिए, एसी में ये वाला मंगवा देता हूँ। और साथ में पंखा भी होनी चाहिए, ये वाला एक आउटडोर यूनिट भी मेरे को चाहिए होगा, कॉफी मशीन, और ये बहुत ज्यादा महंगा वाला फ्रिज भी ये वाला ऑर्डर कर देते हैं, टोस्टर भी, साथ में टीवी। तो फिलहाल मेरे हिसाब से इतने सारे चीजें तो काफी होंगे। बिग वैन में आ जाएंगे तो बिग वैन में भी नहीं आएंगे, ट्रक में ही मेरे को मंगवाना पड़ेगा। वैसे भी मैंने सारे गाड़ियां खरीद लिया है तो इनको जल्दी से ऑर्डर करते, ज्यादा पैसा नहीं, सिर्फ दो हजार रुपए ही है, तो मैंने ऑर्डर भी कर दिया है। ओके यहाँ पर कुछ कस्टमर्स आ गए, इनका आई थिंक चेकआउट है। चलो बढ़िया। फिलहाल मेरे हिसाब से और भी कुछ रूम्स भी अवेलेबल हो गए होंगे यार। वैसे ना मेरे को साथ में जैसे कि तुम लोग देख पा रहे हो, ये देखो यार रूम नंबर वन में बस कुछ भी नहीं है यार। यहाँ पर मेरे को एक नया वाला बेड लगाना पड़ेगा। मैं सोच रहा हूँ इन बेड्स को ना बेच देते हैं, एकदम बढ़िया वाला महंगा बेड लगाते हैं। यहाँ पर पेंटिंग्स वगैरह ये चीजें तो मैंने लगाया है, और डोर्स भी बहुत नॉर्मल वाले हैं, टॉयलेट भी बहुत नॉर्मल है, बाथ टब भी बहुत नॉर्मल है, ये सिंक भी देख सकते हो बहुत ही नॉर्मल वाला मैंने लगा दिया। इन रूम्स को क्या है कि मेरे को रेनोवेट करना पड़ेगा। चलो बढ़िया, अपना ऑर्डर भी आ चुका है तो ये काफी अच्छा है। फिलहाल तो इनका चेकआउट है तो कीस मैं ले लेता हूँ। तो गाइस फिलहाल तो काफी सारे रूम्स भी चेकआउट हो चुके हैं, तो मैं अपने मोटल होटल को ओपन कर देता हूँ। कस्टमर्स आने स्टार्ट हो जाएंगे। और फिलहाल ना मेरे गेम भी लैग करना बंद कर दिया, पहले काफी ज्यादा लैग हो रही थी, लेकिन अभी उतना लैग नहीं हो रही है और मेरे दुकान में भी मैं काफ़ी अच्छे से मूव कर पा रहा हूँ। I think क्या है कि थोड़ी बहुत सामान जो है बिक गए होंगे, उसकी वजह से अभी उतना ज़्यादा लैग नहीं कर रही है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। लेकिन अभी मेन थिंग ये है कि मैं इस रूम को ना कौन सा कलर करूँ। वैसे आप लोगों ने काफ़ी सारे कमेंट्स किए तो है कि भाई ऐसा ऐसा कलर्स यूज़ करो, तो मैं वही कलर्स को यूज़ करने वाला हूँ। सबसे पहले मैं जाकर कुछ कलर्स को लेकर आता हूँ। एक मिनट यार, ये डिलीवरी लेकर जा रही है या फिर मतलब ये क्या हो क्या रहा है? ये दो बॉक्सेस लेकर जा रही है क्या? ये देखो, ये देखो, ये वापस वही बॉक्स को लेकर आ रही है यार। ये क्या ग्लिचेस हो रही है समझ में ही नहीं आता यार मेरे को। खैर इसको छोड़ो, ये होते ही रहते हैं। वैसे मैं सोच रहा हूँ वायलेट कलर करने वाला हूँ और इसको मैच करते हुए ये लाइम ग्रीन भी मेरे को काफी अच्छा लगा। और भी देखते हैं कौन कौन से कलर्स हैं। वैसे मैं सोच रहा हूँ ब्लू और येलो कैसे लगेगा। चलो एक काम करते हैं, मैं इसी को लेकर चलता हूँ, वहां पर ही डिसाइड करेंगे। फिलहाल ऑफिस में तो एक कस्टमर आ गया है, तो मैं जल्दी से इनको रूम दे देता हूँ। हाँ, इनको रूम ही चाहिए था। रूम नंबर वन, इसको रेनोवेट करना बाकी है, उसको मैं बाद में कर दूंगा। फिलहाल मैं इनको कमरा दे देता हूँ। चलो ये लोग भी अच्छे से काम कर रहे हैं मेरे हिसाब से, तो ये लोग जल्दी से रूम को रेडी भी कर देंगे। वैसे मैंने डिसाइड किया कि मैं ये वाले कलर्स को यूज करूंगा, एक बार मैं लगा कर देखने वाला हूँ। यहाँ पर टाइल्स तो लग चुके हैं, बस कलर करना ही बाकी रह गया। सबसे पहले तो ये वाला कलर लेते हैं, एक बार चेक करता हूँ कैसा है। ओके कूल, ये कलर काफी मस्त है, जल्दी से मैं लगा देता हूँ। ओके गाइस, तो यहाँ पर ये कलर ना मेरे को काफी पसंद आया, लेकिन अभी मेन थिंग ये है कि क्या ये दोनों कलर्स मैच करेंगे। वैसे मेरे को तो लग नहीं रहा। आ, मैच तो सच में बोलो बढ़िया भी लग रही है, लेकिन और भी बेहतर हो सकता है ऐसा मेरे को लग रहा है। मेरे को ना ये कलर पसंद आया, लेकिन ये वाली कलर थोड़ी सी डार्क हो गया। अगर कुछ और बढ़िया कलर होगा तो और भी अच्छे से मैच होगा ऐसा मेरे को लग रही है। फिलहाल मैं एक बार चेक करता हूँ यार, यहाँ पर इतना अंधेरा क्यों हो गया। तो गाइस फिलहाल मैंने कुछ कलर्स को लेकर आया, देखते हैं इनमें से कौन सा ज्यादा मैच करती है। मेरे को ऐसा लग रहा है कि ये व्हाइट कलर ज्यादा मैच करेगा क्या, एक बार मैं लगा कर देखता हूँ। आई डोंट थिंक ये उतना मैच कर रही है जितना मेरे को लगती है। मतलब बढ़िया लग रही है, अगर मैं सच में बोलूँ मैच तो कर रही है, बट और बेहतर हो सकता है। मैं एक काम करता हूँ, ये लाइम ग्रीन वाला कलर मेरे को काफी पसंद आया, ये वाला कलर लगा कर देखते हैं। ओके, थोड़ा सा ज्यादा डार्क हो गया जितना मेरे को लग रही है। हाँ, थोड़ा सा ज्यादा डार्क हो गया, ये बढ़िया नहीं लग रही है। या फिर ये येलो कलर ट्राई करते हैं, मेरे हिसाब से ये मैच भी कर सकता है जितना मेरे को लगता है। ओके, ये मेरे को थोड़ा सा लग रहा है मैच किया है, एक बार मैं पूरा कंप्लीट कर कर देखता हूँ। ओके, तो अभी कलर तो कंप्लीट हो चुकी है। मैं अगर सच में बोलूँ बढ़िया तो लग रही है। आई थिंक लाइट की वजह से ना थोड़ा सा अच्छा नहीं लग रहा। मेरे हिसाब से मेरे को एक और लाइट लगा देनी चाहिए। वैसे भी मेरे पास काफी सारे सीलिंग लैंप्स है तो इसका कोई दिक्कत नहीं, मैं एक यहाँ पर लगा देता हूँ। चलो मेरे हिसाब से अभी बढ़िया लगनी चाहिए। अभी देखते हैं। ये रूम ना काफी बड़ा है तो इसकी वजह से इसको ज्यादा लाइट्स की जरूरत है। मेरे को ऐसा लग रहा है कि कुछ ज्यादा ही डार्क हो गया।
एक काम करते ऊपर जो है ना यहाँ पर भी पेंट कर देता हूँ। वैसे मैं सोच रहा हूँ इस बार ना मैं ब्लू कलर पेंट करने वाला हूँ, देखते हैं कैसा लगेगा। हर बार मैं सिर्फ व्हाइट कलर ही पेंट कर रहा हूँ। ओके मेरे हिसाब से ये येलो कलर मेरे को चेंज करनी पड़ेगी। मैं अजीब अजीब कलर्स को ट्राई कर रहा हूँ। ओके चलो ऊपर ब्लू कलर तो पेंट हो चुका है और मैं सच में बोलूँ ये काफ़ी बढ़िया लग रही है, लेकिन मेरे हिसाब से येलो कलर को थोड़ा सा और बेहतर करनी पड़ेगी। या फिर मैं काम करूँ, मैं ये लाइम ग्रीन वाला कलर कर दूँ या फिर वायलेट कलर कर दूँ। आ, एक बार देखते हैं, वायलेट कलर कर कर देखते हैं यहाँ पर। ओ भाई यार मैंने सारे कलर्स मिक्स कर दिया, अभी ये बहुत ज़्यादा बकवास जैसा लग रहा है। मेरे हिसाब से ये कलर ही ठीक था। वापस करते हैं, वापस मैंने यही वाला कलर कर दिया। मेरे हिसाब से मेरे को ये वाले कलर को ही चेंज करना है। एक बार ये लाइम ग्रीन कलर मैं वापस यही वाला लगा रहा हूँ, देखते हैं। ओके समझ में नहीं आ रहा है, पूरा लगा कर ही देखना पड़ेगा अभी तो। आई थिंक कुछ ज़्यादा ही कलर्स हो गए ऐसा मेरे को लग रहा है। या फिर मैं एक काम करता हूँ वाइट कलर को लेकर आता हूँ, रुको। मेरे हिसाब से अभी ना यहाँ पर वाइट कलर ही जो है वो सेट हो सकती है। हाँ मेरे हिसाब से यार कुछ समझ ही नहीं आ रहा। तो गाइस इतने सारे कलर्स को फाइनली ट्राई करने के बाद तो मेरे को ये थोड़ा सा कॉम्बिनेशन ठीक लग रही है। अगर मैं सच में बोलूँ ज़्यादा चेंज ही नहीं है यार, मतलब ये कलर्स ना कुछ मज़ा नहीं आ रहा। मैं अगर सच में बोलूँ कलर्स को चेंज करते हैं वापस, ये वायलेट कलर करते हैं यहाँ पर। तो गाइस फाइनली मेरे को कुछ कलर्स पसंद आए थे, काफ़ी मुश्किल से मैंने बहुत कलर्स ट्राई किया। यहाँ पर देख सकते हो हर एक कॉम्बिनेशन में ट्राई कर रहा हूँ कि कौन सा बढ़िया लगेगा। फिलहाल तो यहाँ पर ये जो कलर्स है ना ये दोनों मेरे को थोड़े सा मैचिंग लग रहे हैं, थोड़ा सा डार्क ऑरेंज है और येलो भी है, तो ये कलर्स मेरे को अच्छे लग रहे हैं, तो मैंने यही वाले कलर्स लगा दिया। अभी यहाँ पर बाथरूम में लगाना बाकी है, तो यहाँ पर भी मैं जल्दी से लगा देता हूँ। ओके गाइस तो फाइनली इस रूम को भी मैंने पूरी तरीके से पेंट वेंट कर दिया, बाथरूम में भी पेंट हो चुका है। तो जल्दी से मैं सामान लगा देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर बेड लगा देता हूँ, एकदम मैं विंडो के पास में लगाऊंगा ताकि ये बढ़िया लगेगा। और साथ में मैं बेडशीट्स कौन सा लगाऊं, ये वाला डार्क हो जाएंगे आई थिंक, व्हाइट वाला लगा दूं क्या? वैसे मेरे पास ये पिंक वाले भी है, आ, पिंक वाले को ज़्यादा ही डार्क हो जाएंगे। मैं एक काम करता हूँ व्हाइट वाला ही लगा देता हूँ। तो अभी साथ में ये वाले ब्लैंकेट्स या फिर व्हाइट वाले यूज़ करते हैं, पूरा एकदम व्हाइट ही करते हैं। ये मैं सोच रहा हूँ पूरा व्हाइट थीम वाली बनाते हैं, पिलोस भी व्हाइट वाले रखते हैं, सब कुछ एकदम व्हाइट। मैंने यहाँ पर इतना ज़्यादा व्हाइट कर दिया ना तो ठीक से दिख भी नहीं रहा। फिर अभी मैंने डोर्स भी लगा दिया, एक डोर बाथरूम के लिए, और साथ में अभी बाथटब, ये तो बाथटब नहीं पूरा बाथरूम है। फिलहाल मैं सिंक भी सोच रहा हूँ ये वाला यूज करते हैं, व्हाइट एकदम पूरा व्हाइट थीम यूज करने वाला हूँ। हीटर भी, चलो कर्टन्स कौन सा यूज करें, ये वाला यूज करते हैं, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर, ये वाला यहाँ पर, बढ़िया। चलो अभी हर जगह पे कर्टन्स तो लग चुके हैं। आई थिंक एक और जगह है बाथरूम में, ये वाला कर्टन यूज करते हैं। चलो बहुत बढ़िया, काफी बढ़िया है ये वाला कर्टन तो। तो वैसे अभी मेरे पास कुछ ड्रॉर्स भी पड़े हैं, आई थिंक ये यहाँ पर होंगे ना। चलो एक ड्रॉर यहाँ पर लग गया, ड्रॉर्स भी मैंने एकदम व्हाइट कलर वाले ही मंगवाए हैं। चलो ये भी लग चुका है। यार आई थिंक मैंने लैम्प्स मंगवाना भूल गया था जितना मेरे को लगता है। हाँ देखो मैंने लैम्प्स नहीं मंगवाए थे।
आई थिंक ये हो जाएंगे क्या? चलो इस बार ना मैं ये वाला लगाऊंगा, ये भी काफ़ी बढ़िया ही लग रही है। आई थिंक क्या है कि मैं ऑर्डर करना ही भूल गया था। खैर फिलहाल ये है तो इसे ही यूज़ कर लेते हैं, ये भी बढ़िया ही लग रहा है। तो अभी डेस्क में कहाँ पर लगाऊं? आई थिंक यहाँ पर काफ़ी बढ़िया रहेगा, एकदम ओपन एरिया बढ़िया से रहेगा। या फिर और थोड़े से यहाँ पर एडजस्ट करते हैं, एकदम डोर ओपन करेंगे और यहाँ पर इस तरीके से आएंगे। आई थिंक और थोड़े से इस तरफ लगाऊंगा तो बढ़िया रहेगा, ऐसा लगाना चाहिए मेरे हिसाब से, क्योंकि क्या है कि ऐसा आते हुए थोड़े से स्पेस होनी चाहिए, एकदम थोड़ा सा अच्छे से स्पेस होगा तभी वो बढ़िया लगेगा। और ये टीवी की टेबल एक काम करता हूँ मैं यहाँ पर लगा देता हूँ, आई थिंक यहाँ पर ये बढ़िया लगेगा। और साथ में ये टीवी भी मैं यहाँ पर लगा, चलो बढ़िया, अभी ये काफी बढ़िया लग रही है। वैसे मैंने कुछ बुक शेल्फ भी मंगवाए थे। हाँ ये देखो एक बुक शेल्फ मैंने इसी के लिए मंगवाया था, ये एकदम काफी बढ़िया लगा मेरे को। और जो दूसरा वाला बुक शेल्फ है ना, ये मैं यहाँ पर लगाता हूँ, देखो कितना ज्यादा बढ़िया लगती है ये थीम, मेरे को काफी अच्छा लगा। वैसे मैं सोच रहा हूँ यार टीवी के बाजू में लगा दूं क्या, ऐसा लगाऊंगा बढ़िया लगेगा। मतलब यहाँ पर चेयर वेयर लगा सकते हैं, लेकिन तब मेरे को क्या है कि बेड को चेंज करना पड़ेगा। या फिर मैं सोच रहा हूँ इस तरफ बेड लगा दूं तो तब आई थिंक और भी अच्छे से स्पेस बनेगा। फिर यहाँ पर क्या है कि एक अच्छा सा लिविंग रूम जैसा बनेगा। हाँ मेरे हिसाब से वो बढ़िया रहेगा। तब मेरे को इन चीजों को ना निकालना पड़ेगा, तो फिलहाल मैं इन चीजों को निकाल कर यहाँ पर लगाता हूँ। चलो बढ़िया, बेड तो अभी काफी अच्छे से लग चुका है, तो अभी जल्दी से मैं ड्रॉवर्स पे लगा देता हूँ। चलो मेरे हिसाब से ये अभी काफी बढ़िया लग रही है, एकदम यहाँ से आएंगे और यहाँ पर उनका बेड रहेगा, एक छोटा सा लिविंग रूम जैसा। मैं काम करता हूँ यार, और थोड़ा सा अच्छे से स्पेस होगा तो बढ़िया होगा। तो मैं एक काम करता हूँ, इसको और थोड़ा सा यहाँ पर लेकर आते हैं, तब और भी बढ़िया होगा। चलो बढ़िया, मेरे हिसाब से अभी काफी बढ़िया लग रही है। यहाँ पर मैं ये डेस्क लगा देता हूँ टीवी के एकदम सामने। और वैसे भी मैंने और भी डेस्क भी मंगवाए थे, ये डेस्क एक काम करते यहाँ पर लगा देता हूँ। चलो बढ़िया, ये यहाँ पर लग चुका है। मैंने एक ये वाला टेबल भी मंगवाया, वैसे मैं सोच रहा हूँ इसको यहाँ पर लगा सकते हैं, ये एकदम नहीं तो बीच में भी लगा सकता हूँ, इसका कोई दिक्कत नहीं। ये यहाँ पर लगा देता हूँ और साथ में मैं ये वाली मिरर भी लगा देता हूँ। बढ़िया भाई, बहुत खूबसूरत है। और सीट्स के लिए मैंने ये वाला चेयर इसके लिए मंगवाया था स्पेशली। चलो मेरे हिसाब से अभी ये एकदम मेकअप वाली एरिया बन गया, काफी बढ़िया लग रही है। हाँ ये देखो एकदम मेकअप वाली एरिया है, यहाँ पर मिरर भी है और एक छोटा सा ड्रेसिंग टेबल जैसा ही है। वैसे ये ड्रेसिंग टेबल ही है। मेरे पास और भी ये सोफा भी है, वैसे सोफा का होना जरूरी होती है। ये कलर तो काफी मैच कर रही है यार। ये वाला सोफा मैं यहाँ पर लगा देता हूँ, एकदम बैठ कर आराम से टीवी देख सकते हैं। और यहाँ पर जाने के लिए भी काफी अच्छे से स्पेस भी है। साथ में क्लोथ हैंगर भी मेरे को रखना पड़ेगा, ये मैं यहाँ पर रख देता हूँ, कोने में रहेगा बढ़िया रहेगा। नहीं तो मैं एक काम करता हूँ यहाँ पर लगा देते हैं, अगर उनको रेस्ट वगैरह लेना है मतलब यहाँ पर ही क्लोथ हैंग कर सकते हैं, एकदम आराम से लेट सकते हैं। तो अभी मेन थिंग आती है कि मैं फ्रिज कहाँ पर लगाऊं। एक काम करता हूँ यहाँ पर लगा देता हूँ यार, मेरे हिसाब से ये काफी अच्छा स्पेस है। चलो बढ़िया, मेरे हिसाब से काफी अच्छे जगह पे लग चुका है। या फिर मैं सोच रहा हूँ कि ड्रेसिंग टेबल को और थोड़ा सा यहाँ पर कर दूंगा, हाँ ये बढ़िया रहेगा। हाँ चलो मेरे हिसाब से अभी काफी बढ़िया लग रही है। तो अभी कारपेट मैं यहाँ पर लगा देता हूँ, येलो कलर कारपेट तो और भी बढ़िया लग रही है।
यार नहीं तो एक काम करता हूँ, ये क्लोथ हैंगर ना यहाँ पर बढ़िया नहीं लग रही है, एक काम करता हूँ इसको यहाँ पर ही लगा देता हूँ। वैसे यार मैंने तो टॉयलेट लगाना ही भूल गया था। चलो ये वाला टॉयलेट लगा देते, एकदम महंगा वाला, काफी मॉडर्न वाली है। और साथ में यहाँ पर होल्डर भी लगा देता हूँ। ये होल्डर तो पूरा कलर ही मैच कर लिया। चलो बढ़िया, यहाँ पर मैंने बुक भी लगा दिया, तो अभी ये तो और भी बढ़िया लग रही है। तो गाइस फिलहाल यहाँ पर बहुत सारे कस्टमर्स आ चुके हैं। वैसे I think इन सब का चेकआउट ही होगा, तो मैं काम करता हूँ जल्दी से इनसे ना कीस ले लेता हूँ। ओके चलो, तो इनका भी मैंने रूम ले लिया है। तो अभी I think काफी सारे रूम्स जो है चेकआउट हो चुके हैं और कुछ रूम्स तो रेडी भी है। मेरे हिसाब से रूम नंबर 17 भी रेडी हो चुके हैं, मैंने बस आप लोगों को नहीं दिखाया। तो गाइस फाइनली काफी देर के बाद रूम नंबर 17 भी रेडी हो चुकी है। लेकिन ये दिखाने से पहले ना यार अंदर तो मैंने बहुत बढ़िया बना दिया, लेकिन यहाँ पर बाहर देख सकते हो, यहाँ तक मैंने कलर किया, ये जो पार्ट बच गया ना यहाँ पर मैंने कलर नहीं किया। तो सबसे पहले मैं काम करता हूँ, यहाँ पर ये जो व्हाइट कलर लेता हूँ, मेरे को तो ये बहुत बढ़िया लगता है। I think ये कलर कंप्लीट हो चुका है यार, कंप्लीट हो गया, फिर भी मैंने ऐसे ही लगाया, ऐसे फेंकना पड़ेगा मेरे को। ओ नो भाई सब कब तक ये ट्रैफिक जाम हो गया था यार, इनके वजह से ना मेरा बहुत ज्यादा नुकसान होता है पता है। यहाँ पर देख सकते हो पेट्रोल पंप में I think काफी देर से कोई आया ही नहीं यार। अपना सेल्स भी क्यों इतना कम हो रही है, ये देखो कुछ भी सेल हुआ ही नहीं यार। यहाँ पर और भी सेल्स होने बाकी है। फिलहाल अपना सुपरमार्केट तो सामान जैसा है वैसा ही मेरे को दिख रही है, सारे सामान तो यहाँ पर है। सेल्स कितने हुए, 3000 यार, ज्यादा सेल्स तो हुआ ही नहीं यार, बहुत ही कम सेल्स हुआ। I think ये ट्रैफिक जाम की वजह से सेल्स ठीक से नहीं हुए थे। ओके चलो, पेट्रोल पंप में तो कम से कम मेरे को पैसे मिल रहा है। यहाँ पर 6000 रुपए मिल गए, 4000 यहाँ से, यहाँ से भी 2000, तो मतलब काफी अच्छे से पैसे मेरे को मिल गए। फिलहाल यहाँ से भी पैसे कलर भाई सब 1700 मिले थे मेरे को, वो भी यहाँ से टेलीफोन बूथ से। भाई सब बहुत सारे पैसे मेरे हिसाब से ना। यहाँ पर मैं आ रहा हूँ ना, थोड़ा सा लैग तो हो रही है। ये देखो वापस से ट्रैफिक जाम हो गया। I think इनकी वजह से ज्यादा लैग हो रही है। ये देखो फिर भी ये ट्रैफिक जाम जैसा है वैसा ही है। I think मेरे को इनको कंट्रोल करना पड़ेगा। फिलहाल इसे मैं निकाल देता हूँ, इस गाड़ी को भी निकाल दो, ये भी निकाल दो, जितना हो सकता है ना उतना गाड़ियों को निकाल दो। तब क्या है कि ये ट्रैफिक जाम नहीं रहेगा। चलो फिलहाल तो इस ट्रैफिक जाम को तो मैंने क्लियर कर दिया। पता नहीं गाड़ी मूव क्यों नहीं कर रहा। चलो अभी मूव किया। अरे यार ये बार बार होता रहता है। ओके इन लोगों ने सामान तो निकाल दिया, लेकिन अभी तक इसको रखा क्यों, तो फिर जाने देते। ये चोर कहीं का। चलो इस बार तो पहले ही मर गए यार। इसको तो पिछली बार ही मैंने मारा था ना, और वापस कैसे आ गया। फिर फिलहाल इसको जल्दी से अंदर डालते हैं और मैं जल्दी से एसिड भी डाल देता हूँ। तो अभी वैसे तो सबसे पहले मैं बाहर पेंट कर देता हूँ। यार यहाँ पर ना काफी ज्यादा अंधेरा हो चुका है, जिसकी वजह से मेरे को कुछ दिखाई नहीं दे रहा। मतलब मैं पेंट कहाँ पर करने वाला हूँ वो भी मेरे को नहीं दिखने वाला। मेरे हिसाब से मेरे को रात में करनी पड़ेगी, अभी तो कुछ भी नहीं दिख रहा। तो मैं एक काम करता हूँ, तब तक आपको कमरा दिखा देता हूँ। ये देखो यार कितना ज्यादा प्यारा लग रहा है ये रूम, तो मेरे को तो बहुत ज्यादा पसंद आया। तो फिलहाल तो मैं दरवाजे को बंद कर देता हूँ। वैसे मैं एक छोटा सा चीज भूल गया, इनको फ्लेक्स मेरे को लगाना था, वो भी मैं कंप्लीट कर देता हूँ। यार मैं हमेशा ये भूल जाता हूँ यार। ओके ये फ्लेक्स खत्म कैसे हो गए?
यार मैं हर बार देख रहा हूँ प्लेक्स ना खत्म हो जा रहा है जैसे मैं निकाल रहा हूँ। यहाँ पर इतने सारे कस्टमर्स क्यों आ गए? ओके इनका तो चेकआउट है, जल्दी से केस ले लेता हूँ। आई थिंक रूम्स जो है अवेलेबल हो चुके हैं। हाँ बहुत सारे रूम्स अभी अवेलेबल हो चुके हैं। ये रूम्स पता नहीं क्यों अवेलेबल हुए नहीं। खैर फिलहाल मैं इनको एक काम करता हूँ, रूम्स ना दे देता हूँ। I think room number six ready है। चलो इनको तो सिर्फ बारह घंटे के लिए ही चाहिए था, तो जल्दी से इनको मैं रूम्स दे देता हूँ। ओके चलो ये आखिरी वाला है तो मैं इसको भी जल्दी से कमरा दे देता हूँ। सेवनटीन्थ रूम मैंने अभी तक किसी को नहीं दिया है। यार यहाँ पर इतना ज्यादा गंदगी कैसा हो गया? मेरे हिसाब से क्लीनर्स लोग ठीक से काम नहीं कर रहे। फिलहाल तो एक काम करता हूँ, इसे अनस्टक कर देता हूँ। आई थिंक ये ठीक हो जाएगा। इसे भी अनस्टक करते हैं। तो तब तक मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर आपको कमरा जो है ना ये मैं दिखा देता हूँ। सेवनटीन्थ रूम जैसे कि तुम लोग देख पा रहे हो, सब कुछ मैंने बहुत प्यारी तरीके से लगाया। यार मैं प्लेक्स लेकर आना भूल गया यार, मैं बार बार ये प्लेक्स भूल जा रहा हूँ। फिलहाल मेरे को एक बार वेयर हाउस में चेक करने पड़ेगी। पिछली बार मैंने काफी सारे ऑर्डर तो किया था, एक बार मैं यहाँ पर देख लेता हूँ। ओके चलो यहाँ पर है, इनको मैं लेकर चलता हूँ। वैसे अपने क्लीनर्स ना मेरे हिसाब से वो लोग ठीक से काम नहीं कर रहे, इसकी वजह से अपना बिजनेस बहुत ज्यादा डाउन हो जाएगा। फिलहाल सबसे पहले यहाँ पर प्लेक्स लगा देता हूँ। ये एक यहाँ पर लगेगा फ्रिज के लिए, टीवी के लिए एक, और माइक्रोवेव के लिए भी एक चाहिए होगा। फिर अपना एसी के लिए आई थिंक हाँ इतना ही है। हाँ यहाँ पर पंखा है ना, पंखा के लिए भी एक चाहिए होगा। एग्जैक्टली मैंने लेकर आया, तो अभी जल्दी से इनको भी कनेक्ट कर देता हूँ। चलो बढ़िया, आई थिंक मैंने सबको कनेक्ट कर दिया। तो अभी आप लोग ना कमेंट कर कर बताना कि ये रूम कैसा है। वैसे मेरे को तो बहुत ही ज़्यादा प्यारा रूम लग रही है, आप बस कमेंट कर देना। एक बार मैं आप लोगों को क्लियरली दिखा देता हूँ। ये देखो भाई एकदम काफ़ी बढ़िया लग रही है, ये तो और भी बढ़िया लग रही है एकदम। मैं सच में बोलूँ मेरे को ना ये रूम जैसा लग ही नहीं रही है। अगर मैं सच में बोलूँ ये तो पूरा घर जैसा फील आ रही है मेरे को। उतने अच्छे से मैंने सब कुछ अच्छे से एडजस्ट किया, मतलब ये थोड़ा सा लिविंग रूम जैसा फील कर रही है। और यहाँ पर एकदम अच्छे से काम कर सको ऐसा भी है, और साथ में अगर खाना खाना तो वो भी है, मतलब डाइनिंग टेबल जैसा भी है। वैसे चाहिए तो यहाँ पर एकदम बैठ कर आराम से टीवी देखते हुए भी खा सकते हो। वैसे मैं ज्यादातर इसी तरीके से खाता हूँ, तो वो भी चाहिए तो वो भी कर सकते, एकदम सोफे पे बैठ कर कर सकते हैं। यहाँ पर अब मेकअप वगैरह करना है तो वो भी कर सकते हैं, तैयार हो सकते हैं एकदम बढ़िया से। अगर भूख लगे तो यहाँ पर फ्रिज भी है, जो भी खाना है तो यहाँ से ले सकते हैं, एकदम बैठ कर टीवी देखते हुए आराम से खा सकते हैं। अगर किताब विताब पढ़ना है तो वो भी कर सकते हैं। तो मतलब हर एक चीज यहाँ पर है। और एक बार बाथरूम में देख सकते हो कितना ज्यादा बढ़िया है। ये बाथटब भी पूरा बाथरूम है उतना बड़ा है, और यहाँ पर हीटर भी है। तो मतलब हर एक चीज है, तो कोई उनको दिक्कत इतना सा भी नहीं होगा। एसी भी है, पंखा भी है, और साथ में मैंने यहाँ पर हीटर भी लगाया। तो यहाँ पर हर एक चीज है। क्लोजेट भी मैंने यहाँ पर लगा दिया। भाई ये कमरा तो बहुत बढ़िया लग रही है। फिलहाल अभी तो बहुत सारे कस्टमर्स आ चुके हैं, तो क्या है कि मेरे को भी उनको रोक देना है। यार वैसे ना मैंने बहुत बार मैंने नोटिस किया है ये स्विच बोर्ड्स क्या है कि ये लोग निकाल दे रहे हैं। जितना मेरे को लगता है मैं यहाँ कहीं पर अगर रख रहा हूँ ना तो ये स्विच बोर्ड्स मतलब गायब हो जा रहे हैं, या फिर पता नहीं शायद अपना वर्कर्स वगैरह रख देते हैं क्या। मैं हर जगह तो रख रहा हूँ तो मेरे को तो समझ में नहीं आ रहा। फिलहाल आई थिंक अभी तक अपना क्लीनर्स काम नहीं कर रहे हैं। चलो इनका तो ऑलमोस्ट खत्म होने वाले। मैं एक काम करता हूँ, सेवनटीन्थ रूम इनको दे देता हूँ। मैडम आपका हुआ ये सेवनटीन्थ रूम, इतना देर इंतजार करने के लिए सेवेंटी टू के लिए। और भाई साहब यहाँ पर एक बार देखो टू थर्टी एट डॉलर्स मेरे को सिर्फ बोनस मिल रही है, मतलब हर एक चीज का मेरे को अभी बोनस यहाँ पर मिल रही है। ये देख सकते हो सबका मेरे को बोनस मिल रही है, तो ये काफी बढ़िया है। फिलहाल मैं इनको रूम दे देता हूँ। आई थिंक यार सबसे पहले मोटल होटल को बंद करो और एड्स पे भी कुछ पैसे बन गए, यहाँ पर भी कलेक्ट कर लेते हैं। वैसे अभी ये पांच रूम्स तो रेडी हो चुके हैं, इसका मतलब क्लीनर्स अपना काम कर रहे हैं, लेकिन होटल में वो लोग काम नहीं कर रहे क्या? मैं एक काम करता हूँ, स्टाफ में चलते हैं, एक है इसे हायर कर लेता हूँ और इसको मैं काम करता हूँ क्लीनिंग का दे देता हूँ। अभी क्या है कि ये लोग क्लीनिंग ठीक से कर नहीं रहे, वैसे भी हमारे पास बहुत सारे पैसे हैं, पैसों का तो दिक्कत है ही नहीं। फिलहाल मैं एक काम करता हूँ, इनको भी रूम्स जो है ना दे देता हूँ जल्दी से। ओके चलो बस एक आखिरी रूम बच गया। आई थिंक ये मैडम को मिल जाएगा, सेवेंटी टू आवर्स के लिए चाहिए। चलो बढ़िया यार, इस रूम में ना मेरे को बहुत ही कम मिल रही है बोनस, देख सकते हो सिर्फ फिफ्टी थ्री का बोनस मिल रही है। यहाँ पर थोड़ा सा पैसे मेरे को कम मिल रहे हैं। खैर फिलहाल मैं इनको रूम तो दे देता हूँ। तो अभी बाकी जितने भी लोग हैं इनको तो रूम नहीं मिल सकती है, जो भी रूम्स अवेलेबल थे वो सारे मैंने अभी दे दिया है और ये तीन रूम्स बनने में तो काफी टाइम भी लगेगा। तो गाइस मैं अभी एक काम करता हूँ, यहाँ पर ये जो पेंट करना बाकी रह गया ना ये मैं कर देता हूँ। ओके चलो बढ़िया, यहाँ तक मैंने पूरी तरीके से पेंट तो हो चुकी है, तो ये अभी काफी बढ़िया है। तो अभी बस तीन रूम्स बनाना बाकी रह गया, ये रूम और ये रूम और ये वाला आखिरी रूम। ये तीनों काफी बड़े रूम्स हैं। सबसे पहले तो मैं इसे सेल कर देता हूँ। तो ये बनाने में थोड़ा सा वक्त तो लगेगा ही। देखो एक बार बस कलर्स बन गया ना तो ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। कलर्स का ही मैं बहुत ज्यादा कॉम्बिनेशन को ट्राई कर रहा हूँ। तो फिलहाल मैं सोच रहा हूँ ये वाले रूम के लिए मैं पिंक कलर यूज करूंगा, ये आई थिंक बढ़िया रहेगा। और साथ में मैं ब्लू कलर यूज करूंगा। वैसे भी काफी टाइम से मैं ये वाले कलर को यूज नहीं कर रहा और ये वाले कलर से मेरे को ज्यादा से ज्यादा पसंद आते हैं, तो मैं यही वाले कलर्स यूज करने वाला हूँ। वैसे मेरे को टेल्स भी चाहिए होंगे, टेल्स में ये वाले नहीं यार, ये वाले मैं यूज नहीं करने वाला हूँ, वो व्हाइट वाले काफी मस्त रहते हैं। या फिर मैं इस बार ये वाले टेल्स यूज कर कर देखूँ क्या, इस बार ये वाले टेल्स यूज कर कर देखते हैं। चलो बढ़िया, टेल्स तो मैंने पूरी तरीके से कंप्लीट कर दिया है। तो अभी बाकी कुछ टेल्स बच गया। तो अभी सबसे पहले ऊपर तो मैं व्हाइट कलर ही पेंट करने वाला हूँ। चलो बढ़िया, ऊपर तो मैंने व्हाइट कलर पेंट कर दिया। तो अभी जो बाकी है वॉल्स को पेंट करना, तो फिलहाल जल्दी से पेंट कर देता हूँ। आई थिंक ये थोड़ा सा डार्क वाला मैंने लेकर आया है। अभी पेंट भी हो चुकी है और कैसा लग रहा है कमेंट कर कर बताना। वैसे मेरे को ऐसा लग रहा है कि ये ब्लू कलर ना कुछ ज्यादा ही डार्क हो गया और ये वाली टाइल्स ना कुछ ज्यादा ही डार्किश भी हो गया, ऐसा मेरे को फील आ रही है। वैसे मेरे हिसाब से यहाँ पर मैं एक और सीलिंग लाइट लगाऊंगा तो काफी बढ़िया लगेगा। तो ये एक यहाँ पर लगा देता हूँ। चलो बढ़िया, मेरे हिसाब से अभी ये लाइटिंग काफी अच्छे से आ रही है, एकदम मैंने बीच में लगाया। तो फिलहाल इन पेंट्स को मैं ले लेता हूँ। वैसे मेरे पास कुछ सामान तो है। ओके मेरे पास बेड नहीं है, मेरे को बेड ऑर्डर करना पड़ेगा। वैसे मेरे पास बेडशीट्स है, ब्लैंकेट्स है, पिलोस भी है, डोर्स भी है। चलो एक काम करता हूँ, एक डोर यहाँ पर लगा देता हूँ और एक और डोर यहाँ पर लगा देता हूँ। तो सीलिंग लैंप्स तो मैंने पहले से लगा दिया, बाथ टब भी नहीं है, सिंक मेरे पास है। तो सिंक में यहाँ पर लग, अरे यार यहाँ पर मैंने पेंट करना भूल गया था, मैं जल्दी से यहाँ पर भी पेंट कर लेता हूँ। बाथरूम में भी पेंट हो चुका है। वैसे मेरे पास तो ये टॉयलेट भी है और साथ में ये हीटर भी है। चलो ये दोनों चीजें तो मैंने लगा दिया। तो अभी मेरे को बेड चाहिए होगा, बेडशीट्स मेरे पास है, ब्लैंकेट्स भी मेरे पास है और साथ में पिल्लोज भी मेरे पास है। डोर्स तो मैंने पहले से लगा के रख दिया, सीलिंग लैम्प्स भी हो चुके हैं। मेरे को बेड चाहिए और साथ में बाथ टब चाहिए, सिंक मैंने लगा दिया है और टॉयलेट भी मैंने लगा दिया, हीटर भी लगा दिया और कर्टन्स मेरे पास है। चलो एक कर्टन्स ना एक यहाँ पर लगा देता हूँ और ये यहाँ पर लगा देते हैं। चलो बढ़िया, अभी मैंने यहाँ पर कर्टन्स तो लगा दिया। बाथरूम के लिए मेरे को और कर्टन्स की जरूरत होगा, मैं ये वाला लगा देता हूँ, ब्लू कलर पूरा मैच हो जाएगा। ये देखो काफी अच्छे से मैच हो रही है। तो अभी बाकी जो भी चीजें है ना ये तो मेरे को ऑर्डर करने ही है, तो ये मैं ऑर्डर कर देता हूँ। तो गाइस फिलहाल मैं काम करता हूँ, सबसे पहले ना फ्यूल को ऑर्डर कर देता हूँ, नहीं तो ये कम पड़ जाएगा। और यहाँ पर एड्स में भी पैसे कलेक्ट कर लेता हूँ। वैसे तो अभी ना मेरे को बेड चाहिए होगा, मैं हर बार यही वाला बेड ऑर्डर किया। मैं एक काम करता हूँ, बाकी तीन रूम्स के लिए भी बेड्स ऑर्डर कर देता हूँ। ये दो मैंने ऑर्डर किया और ये मैंने एक वाला ऑर्डर किया। वैसे क्या है कि ये बेड्स ना बहुत ज़्यादा स्पेस लेते हैं, इसलिए मैं ऑर्डर करना चाहता हूँ। चलो मेरे हिसाब से ये तीन बेड्स तो इस तरीके से आ जाएंगे। वैसे मैं चाहूँ तो और भी कुछ चीज़ें ऑर्डर कर सकता हूँ इसी के साथ। वैसे क्या है कि ये बाथ टब भी ना बहुत ज़्यादा स्पेस लेती है। आई थिंक ये एक तो नहीं आएगा, ये वाला भी नहीं आएगा, ये आ जाएगा शायद, ये भी नहीं आएगा। तो बाथ टब तो मैं अभी ऑर्डर नहीं कर पाऊंगा। सिंक्स तो वैसे भी मेरे पास है ही। तो मैं एक काम करता हूँ, ये चीज़ है ना ट्रक से मंगवा लेता हूँ। वैसे मेरे को नहीं लगता ये बाथ टब हम इससे भी मंगवा सकते हैं। हाँ ये देखो, ये बिग वैन से आ जाएगा क्या? आई थिंक ये बिग वैन से आ जाएगा। चलो बढ़िया, मैंने बाथ टब अकेला ही ऑर्डर कर दिया। यार यहाँ पर ना बहुत सारे कस्टमर्स आ चुके हैं, लेकिन इनको रूम तो नहीं मिल सकता। मैंने बंद किया था यार, फिर भी इतने सारे कस्टमर्स कैसे आ गए मेरे को भी नहीं पता। तो फिलहाल तो थोड़ी देर में मेरे हिसाब से अपना ऑर्डर आ ही जाएगा। ओके चलो वो देखो अपना एक ऑर्डर तो आ ही गया, इसके पीछे पीछे ही वो दूसरा वाला भी आ जाएगा। यार यहाँ पर इतने सारे लोग, आई थिंक शॉप में तो काफी अच्छे से सेल्स हुए होंगे। एक बार मैं, अरे यार यहाँ पर इतना ज्यादा गंदगी क्यों है? ये क्लीनर्स यार तीन तीन लोग क्लीनर से फिर भी क्या हो रहा है? ये देखो ये भी क्लीनर है यार, ये लोग ना कभी भी ठीक से काम नहीं करते यार। ये क्लीनर्स ना क्या करूं इनका मैं, हर बार इनका तो कुछ ना कुछ चलता ही रहता है। सबसे पहले इसे अनस्टक करते हैं, शायद ये काम करने लग जाए। इसे भी मैं अनस्टक कर देता हूँ। ये देखो यार तीन तीन लोग है क्लीनर्स, लेकिन फिर भी ये लोग ठीक से काम करते नहीं। एक काम करता हूँ ना, इनको मैं ठीक तरीके से बोल देता हूँ कि कहाँ पर ज्यादा काम करना है इन लोगों को। एक को मैं शॉप पे रख देता हूँ क्योंकि शॉप हमेशा क्लीन होनी ही चाहिए। और मैं दूसरे को ऑफिस में ज़्यादातर उतना डस्ट नहीं होती है। आई थिंक मैं इसको क्या है कि इसको शॉप पे निकाल देता हूँ, एक शॉप में रहेगा, इसे मैं शॉप में रख दिया और इसको शॉप पे करने की ज़रूरत नहीं है, मेरे हिसाब से एक काफ़ी रहेगा। और ये क्या है कि ऑफिस में भी क्लीन करेगा और साथ में रूम्स में भी क्लीन करेगा। तो अभी शायद ये लोग ठीक से काम करनी चाहिए। वैसे मैं एक बार चेक करता हूँ ये शॉप में, हाँ चलो अभी ये ठीक से काम कर रही है। चलो मेरे हिसाब से अभी बढ़िया है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। यहाँ पर सेल्स कितना हुआ, ज़्यादा सेल्स तो नहीं हुए यार, इतने सारे कस्टमर्स तो आ रहे यार, जल्दी से क्लीन करो। इसकी वजह से क्या है कि कस्टमर्स ना चले जाते हैं फिर। ये देखो ये भी क्लीनर ही है, लेकिन ये क्लीन नहीं कर रहा यार। अपना क्लीनर्स ना कुछ ना कुछ ऐसा बकवास की चीजें करते ही रहते हैं। फिलहाल तो अपना दोनों ऑर्डर्स आ ही चुके हैं, तो मैं काम करता हूँ जल्दी से यहाँ पर से सामान ले लेता हूँ। ऑलमोस्ट इसने ले लिया था। चलो यहाँ पर जो भी सामान है वो तो ले लिया, तो अभी इसे जाने देते हैं। दूसरा ऑर्डर भी रेडी है, मेरे हिसाब से वो लोग निकाल देंगे, मेरे को इसकी चिंता करने की जरूरत है। तब तक क्या है कि मेरे को ये चीजें ऑर्डर करना है यार, अभी रूम्स अवेलेबल नहीं है, आपको नहीं मिल सकता।
Thanks.
ये देखो अपना शॉप की रेटिंग यहाँ पर गिर गया यार, वो लोग ना क्लीन नहीं रख रहे, उसकी वजह से शॉप की रेटिंग गिर गया। वैसे मैंने बेड्स ऑर्डर कर दिया, बेडशीट्स भी है, ब्लैंकेट्स भी है, पिल्लोस भी मेरे पास है। डोर्स अगले रूम के लिए चाहिए होंगे, वो मैं तब ऑर्डर कर देता हूँ। बाथ टब भी मैंने अभी ऑर्डर कर दिया, सिंक्स भी है, टॉयलेट्स भी है। तो ये सारी जो भी चीज़ है ये मेरे पास है। सीट्स भी मेरे पास बहुत सारे पड़े हैं, ये वाले कुछ ऑर्डर कर देता हूँ, ये दो ऑर्डर कर देते हैं। और टेबल्स भी चाहिए होंगे, पिछली बार मैंने ये वाला ऑर्डर किया है, तो मैं सोच रहा हूँ ये वैसे भी मैं बोलूँ तो काफ़ी बढ़िया लगता है, या फिर मैं एक काम करता हूँ ये वाला ऑर्डर कर देते हैं। और साथ में ये वाला ड्रेसिंग टेबल पे ये काफ़ी बढ़िया लगता है। सीट्स शायद मेरे पास है, अगर नहीं है तो मैं बाद में ऑर्डर कर देता हूँ। डेस्क भी चाहिए होंगे, इस बार ये वाला डेस्क ऑर्डर करते हैं। क्लोजेट भी मैं वापस सोच रहा हूँ व्हाइट कलर वाला ऑर्डर करूँ या फिर इस बार ये वाला ऑर्डर करते हैं। और ड्रॉर्स तो मैं ये ऑर्डर कर देता हूँ। इलेक्ट्रिकल के लिए एसी चाहिए होगा ये वाला। वैसे हर बार मैं जो भी चीज़ें ऑर्डर करता हूँ वही चीज़ें ऑर्डर कर रहा हूँ, एकदम महंगे चीज़ें ही ऑर्डर कर रहा हूँ। तो जो भी सामान चाहिए वो तो मैंने यहाँ पर लगा दिया, ज़्यादा वैसे नहीं है तो मैं जल्दी से ऑर्डर कर देता हूँ। और यहाँ पर तो काफ़ी सारे कस्टमर्स है, आई थिंक ये सारे चेकआउट के लिए है, लेकिन मेरे को एक काम करना है, फिलहाल इनका कीस ले लेते हैं और वो जो है ना उसको जाने देते हैं, नहीं तो वो यहाँ पर ही रह जाएगा।
Great.
चलो बढ़िया, आई थिंक इन लोगों ने निकाल दिया। वैसे मैंने एक बाथ टब भी मंगवाया था, तो अभी इसको जाने देता हूँ। फिलहाल इन सब का मैं कीस ले लेता हूँ, जितना मेरे को लगता है ये सारे चेकआउट के लिए आए हैं।
That'll do.
तो गाइस फिलहाल यहाँ पर जितने भी थे उन सबका तो चेकआउट ही है, तो इनका भी मैं कीस ले लेता हूँ।
Have a nice day.
मेरे हिसाब से अभी काफ़ी सारे रूम्स भी अवेलेबल हो जाएंगे। आई थिंक ये रेडी होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। वैसे भी यहाँ पर कुछ रूम्स तो अवेलेबल है ही, तो मैं एक काम कर सकता हूँ, अपनी मोटल की होटल को ओपन कर देता हूँ। मेरे हिसाब से थोड़ी देर में कस्टमर्स आने स्टार्ट हो जाएंगे। तो वैसे अपनी डिलीवरी में सारी चीज़ें इसने निकाल दिया ना, ओके चलो बढ़िया, इसने सारी चीज़ें निकाल दिया था। तो अभी इसको जाने देते हैं। तो मैं जल्दी से ना ये वाला कमरे को भी कंप्लीट कर देता हूँ ताकि मैं ये वाला रूम भी दे सकूँ। वैसे अभी स्विच बोर्ड्स का जरूरत है, एक बार मैं चेक कर लेता हूँ इसमें स्विच बोर्ड्स है ना। ओके चलो बढ़िया, स्विच बोर्ड्स तो है, इसको मैं लेकर जाता हूँ। वैसे भी यहाँ पर मैं इलेक्ट्रिकल वाले सामान यूज करने वाला हूँ तो स्विच बोर्ड्स की जरूरत होगी। फिलहाल मैं सोच रहा हूँ ये वाला बेड यूज करते हैं, इस बार भी मैं सोच रहा हूँ इसी तरीके से लगाऊँ क्या? हाँ इसी तरीके से लगाते, मेरे को ये चीज़ काफ़ी अच्छा लगा। यार वैसे ड्रॉवर्स मैंने एक ही ऑर्डर किया था क्या? आई थिंक मैं भूल गया, मैंने एक ही ऑर्डर किया। वैसे एक काम करते हैं, मैं इसको ना पूरा कोने में लगा देता हूँ, तब ये और भी बढ़िया लगेगा ऐसा मेरे को लग रहा है। तब मेरे को एक और ड्रॉवर का भी जरूरत नहीं है और स्पेस भी यहाँ पर रहेगा तो और भी बढ़िया है। तो फिलहाल जो लैंप है ना, इस बार मैं सोच रहा हूँ ये वाला लगाते हैं, यहाँ पर लग जाएगा ना। चलो बढ़िया, और ये मैच भी कर रही है तो बढ़िया भी लग रही है। बेडशीट्स ये वाला यूज करते हैं, ये इसको मैच करेंगे। और साथ में मैं इस बार ना ये वाले ब्लैंकेट्स यूज़ करेंगे। चलो बढ़िया, ब्लैंकेट्स भी लग चुके हैं, तो पिलोस ये वाला यूज़ करते हैं। हाँ ये देखो, ये बढ़िया तरीके से मैच हो रही है। डोर्स तो मैंने पहले से लगा दिया, सीलिंग लैंप्स भी हो चुके हैं, बाथ टब लगाना बाकी रह गया। चलो बाथ टब भी मैंने लगा दिया। सिंक तो मैंने पहले से ही लगा दिया, नहीं सिंक नहीं लगाया था। ये वाला सिंक लगाऊं क्या, या फिर ये वाला ही सिंक लगाऊं? ये वाला ही बढ़िया लग रही है। चलो अभी जल्दी से बाथ हीटर मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर लगा देता हूँ, यहाँ पर बढ़िया लगती है। और क्लोथ हैंगर ना मैं यहाँ पर लगाता हूँ, ये बढ़िया लगेगा। तो गाइस फाइनली काफी देर के बाद रूम नंबर 18 भी रेडी हो चुकी है। तो अभी मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। वैसे ये बहुत ही बड़ा कमरा है, जैसे कि तुम लोग देख पा रहे हो। यहाँ पर तो बहुत ज्यादा स्पेस है, तुम लोग देख सकते हो। मैंने हर एक चीज यहाँ पर लगा दिया, फ्रिज भी मैंने लगा दिया, टीवी भी है, एसी भी है, और यहाँ पर क्लोजेट भी लग चुका है, काफी बड़ा वाला बेड भी लग चुका है। यहाँ पर वैसे तो मैंने दो सीट्स लगाया, इस बार मैंने सोफा नहीं लगाया, हर बार मैं सोफा ही लगा रहा हूँ, तो इस बार मैंने ये वाला ट्राई किया। और एकदम टीवी के सामने आराम से बैठ कर देख भी सकते हैं। अगर कुछ खाना पीना है तो यहाँ पर फ्रिज भी है, ओवन भी है, कॉफी मशीन भी है, हर एक चीज है, टोस्टर भी है। अगर मेकअप वगैरह करना है तो यहाँ पर भी कर सकता हूँ। यार वैसे मेरे पास ना कुछ लैंप्स है, तो मैं सोच रहा हूँ ये वाला लैंप यहाँ पर लगा दूं क्या। वैसे मेकअप करते हुए समय लैंप तो जरूरत होगा, यहाँ पर मैंने ऑलरेडी एक लगाया ही था, नहीं तो मैं एक काम करता हूँ यहाँ पर लगा देता हूँ। अगर मान लो किसी को पढ़ाई वढ़ाई करनी है तो उसको ये लैंप यूज होगा, तो यहाँ पर आराम से पढ़ाई वढ़ाई भी कर सकते और चाहिए तो खाना भी खा सकते हैं, टीवी भी देख सकते हैं। और यहाँ पर देख सकते हो कितना बड़ा वाला क्लॉक मैंने लगा दिया है, ये तो बहुत ही बढ़िया है। और यहाँ पर एक्स्ट्रा मैंने एक पंखा भी लगा दिया, अगर मान लो हवा ठीक से नहीं आ रही है तो यहाँ पर पंखा भी रख सकते हो। और बेड के लिए भी मैंने एक सेपरेट पंखा लगाया। ये वैसे एसी तो है ही और साथ में हीटर भी है, तो तुम लोग देख सकते हो कितना ज्यादा बड़ा रूम है और काफी बड़ा रूम है। अरे यार ये लोग ना मेरे को कम से कम शांति से कमरा भी नहीं दिखाने दे रहे यार, इतना चोरी करते रहते हैं यार ये लोग तो बहुत ज्यादा चोरी करते हैं। आई थिंक इस बार इनका चोरियां ना कुछ ज्यादा ही बढ़ गया, इतना बार मैं इनको मार रहा हूँ। अरे अरे देखो देखो भाग रहा है, ले भाई दूर से एकदम हेडशॉट दे दिया। इसका गेट अवे व्हीकल तो अभी भी यहाँ पर ही है यार। ए, कहाँ पर जा रहा है? अरे रुक जा रुक जा रुक जा। अरे यार मैं ये क्यों निकल रहा है? अरे मेरा गन किधर है? ए, मैं आई थिंक मैं इस तरफ नहीं जा सकता हूँ, शायद मेरे को बैक हो जाना पड़ेगा। भाग गया यार भाई, जैसे ही उसने देखा कि ये मर गया तो फट से निकल गया एकदम यार। लेकिन ये बहुत गलत बात है यार, ये कितना बार आता है यार ये। खैर फिलहाल मैं अपने बैरल लेकर आता हूँ, इसे तो बेच देते हैं यार। मतलब इस बार कुछ ज्यादा ही हो गया यार इनका, काफी बार आ रहे हैं ये लोग, पता नहीं इतना बार क्यों आते हैं, पहले इतने नहीं आते थे, अभी तो कुछ ज्यादा ही आ रहे हैं। फिलहाल तो मेरा बैरल्स भी खत्म हो रहे हैं, मेरे को बैरल्स भी ऑर्डर करने हैं। सबसे पहले तो इसकी लाश इसके अंदर डालते हैं और एसिड भी डाल देता हूँ। ये देखो यार कि इतना महंगा सामान उठा के जा रहा था। मतलब अभी क्या है कि मेरा वेयर हाउस ना बहुत ज्यादा भर चुका है, तो ये लोग काफी बार आ रहे लूटने के लिए। चलो बढ़िया, जो भी सामान इसने लिया था वो तो मैंने यहाँ पर लगा दिया। वैसे मैं काफी टाइम से अपने दुकान को नहीं देखा हूँ। चलो यहाँ पर काफी सारे जो हैट्स है वो सेल हो चुके हैं, न्यूज़ पेपर्स भी आई थिंक काफ़ी अच्छे से सेल हुए हैं, बेकरी का सामान भी अच्छे खासे सेल हो रहे हैं। वैसे फील अच्छे से कर रहे हैं कि नहीं वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके यहाँ पर भी चलो ठीक ठाक है। हाँ यहाँ पर बहुत सारे सामान बिक गया तो ये काफ़ी अच्छी बात है, सामान तो काफ़ी अच्छे से ही बिक रही है। यहाँ पर कैसा है? ओके यहाँ पर तो काफ़ी सारे सामान अभी भी बचे हैं, ये भी बिक जाएंगे मेरे हिसाब से। जितना मेरे को लगता है अच्छे खासा ही सेल्स हुए होंगे। यार इतना कम पैसे, यार सिर्फ 1300 मिला है यार, इतने सारी चीजें सेल हुए हैं लेकिन पैसे तो उतना नहीं मिले, पता नहीं क्या हुआ है। फिलहाल यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर भी थोड़े बहुत पैसे ही है, यहाँ पर भी मैं कलेक्ट कर लेता हूँ। चलो बढ़िया, मैंने सब कुछ कलेक्ट कर लिया। सिक्सटी थाउजेंड डॉलर्स के करीब करीब अभी मेरे पास पैसे है। आई थिंक इन लोगों को क्या चाहिए, इन लोगों को आई थिंक वो शायद इनका चेकआउट होगा यार। मैं क्या है कि कमरे बनाते बनाते ना इनको बस ध्यान ही नहीं दे रहा हूँ। वैसे ठीक है, जल्दी से इनसे मैं कीस ले लेता हूँ। आई थिंक ये सारे चेकआउट के लिए नहीं है, ये देखो इतने सारे कीस तो यहाँ पर ही पड़े हैं, इनका तो चेकआउट ही है। चलो इनका कीस मैं ले लेता हूँ। तो वैसे जैसे कि तुम लोग देख सकते हो रूम नंबर 18 भी कंप्लीट हो चुकी है और यहाँ पर भी मैंने काफी सारी चीजें रख दिया है। बाथरूम भी एकदम मतलब सब कुछ काफी बढ़िया है। वैसे मैं चाहूँ तो यहाँ पर और भी कुछ चीजें लगाऊं ऐसा सोच रहा हूँ, लेकिन उतना स्पेस नहीं है, तब और भी ज्यादा कंजेस्टेड जैसा हो जाएगा। चाहे तो मैं यहाँ पर कुछ यूज कर सकता हूँ, बट यहाँ पर कर्टन्स है ना तो मैं ज्यादा कुछ नहीं लगा पाऊंगा। खैर फिर भी ये रूम तो काफी बड़ा है, तो काफी अच्छा भी लग रहा और साफ सुथरा भी लग रही है और हर एक चीज यहाँ पर है तो उनको भी बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगा। वैसे आप कमेंट कर कर बताना इस रूम को कितना रेटिंग देने वाले हैं। वैसा मैं तो सोच रहा हूँ ऐसा रूम अगर मिल जाए तो मजा ही आ जाए, क्योंकि हर एक चीज यहाँ पर है, तुम्हें कोई तकलीफ होगा ही नहीं। बुक्स पढ़ना है तो बुक्स पढ़ सकते हो, खाना है तो खा भी सकते हो, अगर मेकअप वगैरह करना है तो वो भी कर सकते हो, या फिर खुद से कुछ बनाना है तो वो भी बना सकते हो। हर एक चीज यहाँ पर है। या फिर समझो पढ़ाई वढ़ाई करना है तो वो भी कर सकते हो, या फिर चिल से एकदम टीवी देखना है तो वो भी देख सकते हो, सोना है तो सो भी सकते हो। मतलब और क्या चाहिए मेरे हिसाब से तो ये तो सब कुछ है यहाँ पर। तो फिलहाल तो ये रूम भी रेडी हो चुकी है, बस ये वाला रूम बच गया और ये रूम नंबर 20 बच गया। ये दोनों कंप्लीट हो जाएंगे तो काफी बढ़िया होगा। फिर क्या है कि मैंने ये जो स्टार्टिंग में रूम्स बनाया है ना, जैसे कि तुम लोग देख पा रहे हो इसमें ज्यादा कुछ खास है ही नहीं, तो इन रूम्स को भी मेरे को रिनोवेट करना पड़ेगा। जैसे वो दोनों रूम्स कंप्लीट हो जाएंगे फिर मैं इन रूम्स को भी रिनोवेट करूंगा। तो फिलहाल तो इसे बंद कर देते हैं। अभी तो काफी सारे कस्टमर्स आ चुके हैं। यार ये जा क्यों रही है, पता नहीं किस लिए चली गई। खैर फिलहाल अभी तो बहुत सारे कस्टमर्स आए हैं। आई थिंक मैं एक बार चेक कर लेता हूँ। ओके मेरे हिसाब से काफी सारे रूम्स भी अवेलेबल हो चुके हैं। तो इस 18 रूम को भी क्या है कि मैं हाउस कीपिंग ऑन कर देता हूँ, तब क्या है कि वो शैम्पू बॉटल्स वगैरह रख देगा यहाँ पर। ओ भाई साहब 5000 यार, काफी सारे पैसे मिल रहे हैं यहाँ से तो। तो इसे मैं कलेक्ट कर लेता हूँ। तो अभी तो मेरे पास और भी पैसा हो गए। फिलहाल तो आई थिंक मैं इसको शायद रूम दे सकता हूँ। ये कौन सा की है, रूम नंबर 12 है। ओके रूम नंबर 12 जो है अभी तक रेडी नहीं हुई है, तो ये वाला कमरा तो मैं नहीं दे पाऊंगा। चलो आपको तो 72 आवर्स के लिए चाहिए, सिर्फ 400 डॉलर से मिलेंगे। मेरे हिसाब से इस रूम को भी मेरे को रेनोवेट करना पड़ेगा। वैसे भी ये रूम नंबर 1 है, बहुत ही कम बोनस मिल रही है। जल्दी से मेरे को वो दोनों रूम्स कंप्लीट करने के बाद ये वाली रूम्स को भी रेनोवेट करनी पड़ेगी। ओके, इनको तो 96 आवर्स के लिए चाहिए, तो यहाँ पर तो मेरे को 500 डॉलर्स मिल जाएंगे, तो मैं इनको जल्दी से रूम दे देता हूँ। वैसे मेरे हिसाब से मेरे को फ्यूल भी ऑर्डर कर लेनी चाहिए, ये भी कम हो रही है। ओके, हज़ार रुपये का फ्यूल ऑर्डर कर देते हैं। ओके, आपको तो सिर्फ 48 आवर्स के लिए चाहिए, सिर्फ 300 रुपये मिलेंगे। खैर ठीक है, मैं इनको कमरा दे दिया। आपको सर, आपको तो सिर्फ 24 आवर्स के लिए चाहिए। ये पहले जो रूम्स है ना, इसकी वजह से मेरे को बहुत कम बोनस मिल रही है यार। I think काफ़ी सारे रूम्स है मेरे को रेनोवेट करनी पड़ेगी। तो फिलहाल जल्दी जल्दी से आ जाओगे तो मेरे हिसाब से सबको रूम यहाँ पर मिल जाएगी। तो 36 आवर्स के लिए चाहिए, चलो ठीक है, इसको भी रूम दे देता हूँ। तो यहाँ पर मेरे को काफ़ी अच्छे से पैसे मिल जाएंगे, तो मैं जल्दी से कमरा दे देता हूँ। वैसे यार मैंने रूम नंबर 18 में ना कुछ ज़्यादा ही चेयर्स लगा दिया। मैं एक बार चेक करना चाहता हूँ यहाँ पर मेरे को बोनस है वो ठीक से मिल रही है या फिर चेयर्स ज़्यादा होने की वजह से नहीं मिल रही है क्या। ओके, इसका तो बोनस मेरे को मिल रही है। ओके, जितना मेरे को लगता है I think सबका बोनस मेरे को मिल रही है। हाँ ये देखो, इन दोनों चेयर्स का तो बोनस मिल रही है, तो चलो ठीक है, बढ़िया है, बोनस तो अच्छे खासे मिल रही है। मैं वैसे मैं सोच रहा हूँ ये चेयर्स ही लगाते हैं यार, क्योंकि इसकी वजह से तुम देख सकते हो सेवन डॉलर्स का मेरे को बोनस मिल रही है। और यहाँ पर ये दो चेयर्स भी मैंने लगाया और इनकी वजह से भी मेरे को सेवन डॉलर्स की बोनस मिल रही है। तो तुम देख सकते हो कितना अच्छे से बोनस मिल रही है। और ये पंखे की वजह से भी पाँच डॉलर ऐसे मिल रही है। तो ये चीज़ें मैं ज़्यादा लगा सकता हूँ जिसकी वजह से मेरे को काफ़ी अच्छे से बोनस मिलेगा। और यहाँ पर देख सकते हो जो टोटल बोनस है टू सिक्सटी फाइव डॉलर्स है, मतलब ये बहुत ज़्यादा होता है। अगर मैं चाहूँ और भी कुछ लगा दूंगा तो और भी अच्छा खासा मेरे को बोनस पे मिल सकती है जितना मेरे को लगता है। वैसे यहाँ पर मेरे को बोनस नहीं मिल रही है, ये सीलिंग लैम्प ज़्यादा हो गया यार, ये ज़्यादा महंगा वाला था और इसमें मेरे को ज़्यादा बोनस मिलती है। I think हम सिर्फ दो सीलिंग लैम्प्स ही यूज़ कर सकते हैं। ये देखो इन दोनों का ही मेरे को बोनस मिल रही है और इन दोनों को बोनस नहीं मिल रही है। मेरे हिसाब से इन दोनों को मेरे को चेंज करनी पड़ेगी या फिर निकाल कर रखना पड़ेगा। फिलहाल तो इनको रूम चाहिए 72 आवर्स के लिए, तो मैं रूम दे देता हूँ। वैसे यार सीलिंग लैम्प्स हम बहुत कम रख सकते हैं, ये काफ़ी बेकार वाली चीज़ है। फिलहाल मैं एक काम करने वाला हूँ, मैं ये वाला सीलिंग लैम्प एक बार निकाल कर रख देता हूँ, तब मेरे हिसाब से फर्स्ट पोजीशन में ये आ जाएगा, फिर बोनस इसका मिलेगा मेरे को। इसका भी एक काम करता हूँ, निकाल कर रख देता हूँ। तो अभी मेरे को जितना भी लगता है इसका बोनस अभी हमें मिलेगा, क्योंकि इसका बोनस बस दो डॉलर का है। ये बस मैंने लाइट्स के लिए लगाया था। चलो अभी मैं एक बार एटीन्थ रूम में चेक कर लेता हूँ। मेरे हिसाब से अभी वो सीलिंग लैम्प का बोनस मेरे को मिलनी चाहिए। हाँ नहीं मिल रही है यार, वापस इन दोनों का ही बोनस मेरे को मिल रही है, पता नहीं क्यों। तो वैसे अभी मैंने सीलिंग लाइट्स को चेंज कर दिया, एक बार मैं अभी चेक कर लेता हूँ। ओके चलो बढ़िया, अभी जो बोनस है वो मेरे को मिल रही है। तो अभी तुम लोग देख सकते हो टू सेवेंटी डॉलर्स का मेरे को सिर्फ बोनस मिल रही है, टू सेवेंटी डॉलर्स का, मतलब ये बहुत ज्यादा पैसे है। फिलहाल तो इनको रूम चाहिए तो मैं जल्दी से दे देता हूँ। 96 आवर्स के लिए चाहिए था तो मैंने रूम भी दे दिया।
ओके चलो अभी तो बस एक ही कमरा बचा है। I think इस मैडम जी को मिल जाएगा, तो मैं जल्दी से देख लेता हूँ। 72 हॉर्स के लिए चाहिए 600 डॉलर्स के करीब मेरे को मिल जाएगा। और यहाँ पर देख सकते हो 270 डॉलर्स का सिर्फ बोनस मिल रही है। तो मैं जल्दी से इनको रूम दे देता हूँ। तो अभी जैसे कि तुम लोग देख सकते हो मैंने सारे रूम्स दे दिया है। अभी तो बस ये दो रूम से बच गए, इसको भी मेरे को कंप्लीट करना है। तो फिलहाल तो अभी बाकी लोगों को तो रूम्स नहीं मिल सकता। मैं एक बार चेक कर लेता हूँ कोई चेकआउट आया क्या। ओके अभी मेरे हिसाब से कोई भी कमरा चेकआउट इतना जल्दी नहीं होने वाला, तो काफी टाइम लगेगा। तो फिलहाल तो इनको वेट करनी पड़ेगी। वैसे यार रूम नंबर 18 के लिए मेरे को टाइल्स चाहिए होंगे, ये वॉल्स के लिए है ना? हाँ ये वॉल्स के लिए है। तो फिलहाल मैं एक बार अपने वेयर हाउस में चेक कर लेता हूँ मेरे पास टेल्स है क्या। ओके यहाँ पर ए वाली टेल्स है, ये काफी बढ़िया ही रहते हैं। मेरे हिसाब से दो से तो काम नहीं बनेगा, और है क्या? हाँ चलो यहाँ पर एक और है। I think तीन से शायद काम बन जाएगा जितना मेरे को लगता है। या फिर वैसे यहाँ पर और भी है, ये देखो यहाँ पर ये एक है। मेरे हिसाब से चार तो काफी बढ़िया है, इतने से तो आराम से काम बन जाएगा। वैसे ये वाले टेल्स तो काफी बढ़िया दिखते हैं, तो मैं जल्दी से लगा देता हूँ। चलो बढ़िया, टेल्स तो मैंने लगा दिया और ये काफी बढ़िया भी लग रहे हैं। तो अभी इसको भी पेंट करते हैं। यार मैं इस बार सोच रहा हूँ ऊपर कुछ टेल्स लगाते क्या। टेल्स वैसे उतना अच्छे से मैच नहीं करते, उसका वो एक चीज दिक्कत होती है। इससे अच्छा व्हाइट कलर ही कर देता हूँ, व्हाइट कलर अच्छे से मैच हो जाएगा। चलो पेंट तो हो चुका है। तो अभी मेन थिंग ये है कि मैं यहाँ पर कौन सा कलर्स यूज करूँ। वैसे यार यहाँ पर भी मेरे पास काफी सारे जो टेल्स है ये पड़े हैं। I think ये सारे के सारे वॉलपेपर्स है। तो अभी तो मेरे पास इतने सारे कलर्स है, ये मेरे पास ज्यादा है तो ये यूज कर लेते हैं। और साथ में ये कलर मेरे को बढ़िया लग रहा है, एक बार लगा कर देखता हूँ। वैसे ये पिछली बार भी मैंने ये कलर ट्राई किया था, ये कॉम्बिनेशन, हाँ ये वाला कलर मैंने ट्राई किया था। क्या है कि मैंने इतने सारे कॉम्बिनेशन को ट्राई कर दिया तो मेरे को ये उतना अच्छा नहीं लगा। तो फिलहाल मैं एक काम करता हूँ, इन दोनों कलर्स को मैच करने की कोशिश करता हूँ। ओके मेरे को ये वाली कलर जो है काफी ज्यादा पसंद आया। हाँ ये दोनों काफी अच्छे से मैच कर रहे हैं, तो ये काफी बढ़िया है। तो मैं जल्दी से कंप्लीट कर देता हूँ। वैसे यार कमरे में ना काला कलर उतना बढ़िया लगेगा क्या? मेरे को तो उतना अच्छा नहीं लग रहा। मतलब ये दोनों मैच किया है, अगर वो बात तुम लोग पूछोगे तो मेरे को काफी बढ़िया लग रही है, लेकिन ये कुछ ज्यादा ही काला नहीं हो गया? हाँ यार कमरे में कौन काला कलर करता है यार, है ना? अगर मैं सच में बोलूँ पसंद तो आया मेरे को, क्योंकि ये कलर काफी अच्छे से मैच हो रहा है और काफी बढ़िया भी लग रहा है। लुक तो बहुत बढ़िया आ रहा है, वो तो मैं कहने वाला हूँ। लेकिन यार मेन थिंग ये है कि रूम में काला कलर I don't think कि कोई यूज करता होगा। हाँ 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 मैं एक बार ये वाले कलर यूज कर कर देखता हूँ, अगर ये बढ़िया लगेगा तो ओके। यार ये उतना बढ़िया तो नहीं लग रही है, एक बार मैं अच्छे से दिखा देता हूँ। नहीं यार ये काला कलर जितना अच्छे से मैच किया ना उतना अच्छे से तो इसने मैच नहीं किया। हाँ ये देखो ये कलर्स काफी अच्छे से मैच हुए हैं, मेरे हिसाब से ऐसा ही लगा थे ये थोड़ा, लेकिन यार बहुत ज्यादा काला हो गया यार। हाँ पसंद नहीं आया वैसे मैं सच में बोलूँ, कोई दूसरा कलर ढूंढता हूँ। उसके साथ ब्लू कलर ट्राई करूंगा तो I think ये डेफिनेटली बढ़िया रहेगा। तो अभी ये जो ब्लू कलर है ना ये मैंने लेकर आया, तो ये कलर को ट्राई करता है। अगर मैं सच में बोलूँ यार ये दोनों कलर्स बहुत ही अच्छे से मैच हुए, काफी बढ़िया लग रही है। लेकिन अगर तुम इस तरफ देखोगे ना तो कुछ ज्यादा ही काला हो गया ऐसा फील आ रही है। तो मैं इसीलिए इस कलर को चेंज करना चाहता हूँ। हाँ मेरे हिसाब से ये दोनों कलर्स उतने अच्छे से मैच नहीं कर रहे, लेकिन देखने में बढ़िया तो लग ही रहे। तो मैं ये वाले कलर कर देता हूँ।
अगर मैं सच में बोलूँ ऐसे कलर्स रूम्स में यूज़ करते हैं क्योंकि ये क्या है कि काफ़ी पीसफुल वाली फीलिंग देते हैं ना, और घर ही एक ऐसी चीज़ है जहाँ पर हम बहुत ज़्यादा सेफ फील करते हैं, तो मेरे हिसाब से ऐसे कलर्स यूज़ करने चाहिए। मैंने कलर्स तो कंप्लीट कर दिए यार। ये लाइट ना बहुत ज़्यादा अजीब है यार, लाइट की वजह से कलर्स चेंज भी हो रहा है। यहाँ पर मेरे को काफ़ी ब्राइट लग रही है, यहाँ पर कुछ अलग ही लग रही है। खैर फिलहाल मैं बाथरूम में भी पेंट कर देता हूँ। ओके चलो यहाँ पर भी पेंट हो चुका है। तो अभी ये काफ़ी बढ़िया लग रहा है, ये कमरा काफ़ी ज़्यादा पीसफुल और बहुत ज़्यादा शांति वाली फीलिंग आ रही है अगर मैं सच में बोलूँ। मतलब बहुत ही ज़्यादा प्यारा रूम है। आप comment कर कर बताना, ये कलर्स ना मेरे को बहुत ज़्यादा बढ़िया लगा है। तो फिलहाल अभी पेंट्स का ज़रूरत नहीं तो मैं इनको ले लेता हूँ। यहाँ पर देखो, यहाँ पर कुछ स्विच बोर्ड्स थे लेकिन ये कंप्लीट कैसे हो गए यार? ये हमेशा मैं देख रहा हूँ दो तीन बच रहे हो तो कंप्लीट हो जा रहा है। मेरे को समझ में नहीं आ रहा कौन लेकर चला जा रहा है। फिलहाल यहाँ पर तो कलर तो कंप्लीट हो चुकी है, तो अभी मेरे को एक बार चेक करना पड़ेगा। हाँ मेरे पास बेड है तो मैं सेम उसी तरीके से बनाने वाला हूँ क्योंकि यहाँ पर काफी अच्छे से स्पेस जो है बचता है। लेकिन इस बार मैं सोच रहा हूँ ड्रॉर्स ना ऑर्डर करते हैं यार, पूरा कोने में लगाने से ना स्पेस तो अच्छे से होते हैं लेकिन मेरे हिसाब से ड्रॉर्स होनी चाहिए। तो मैं इस बार ड्रॉर्स ऑर्डर करने वाला हूँ। और बेडशीट्स आई थिंक ये वाला मैच करेंगे क्या, या फिर व्हाइट वाले यूज करूँ? ब्लू कलर, हाँ ये वाला यूज करते हैं। चलो ये लगा देता हूँ, थोड़ा सा मैचिंग हो जाएगा। यहाँ पर भी ये वाला लगा दिया और साथ में ब्लैंकेट्स में ये वाला यूज कर लेता हूँ। तो मेरे को ना डोर्स पे ऑर्डर करने हैं। सीलिंग लैम्प्स तो मैंने ऑलरेडी लगा दिया है, सिंक्स मेरे पास है। चलो मैं एक काम करता हूँ, इसमें ये वाला सिंक लगा देता हूँ, ये वैसे काफी बढ़िया ही लग रही है। और टवल्स मेरे पास है, टॉयलेट भी मेरे पास है, तो टॉयलेट भी लगा देता हूँ। आई थिंक मेरे पास बाथ टब होनी चाहिए। हाँ बाथ टब भी नहीं है, हीटर है लेकिन मेरे पास। चलो ये वाला हीटर यहाँ पर लगा देता हूँ। आई थिंक ये मैंने उल्टा लगा दिया क्या? हाँ शायद ये ऐसा ही लगता होगा। मेरे हिसाब से मेरे पास कर्टन्स होनी चाहिए। हाँ कर्टन्स है, तो ये यहाँ पर भी कर्टन लगा देता हूँ। वैसे मेरे पास बाथरूम के लिए भी कर्टन्स है, ये वाला यूज करूँ या फिर ये वाला यूज करूँ? ये वाला यूज करते। ब्लू कलर क्या है कि मैच होगा ना तो बढ़िया होगा। तो अभी मेरे को ना डोर्स से ऑर्डर करना है, डोर्स चाहिए होंगे, बाथ टब चाहिए होगा, सिंक मैंने लगा दिया, टवल्स का जरूरत नहीं, टॉयलेट भी मैंने लगा दिया, टॉयलेट पेपर्स भी है, हीटर भी है। तो यहाँ पर बाथ टब चाहिए और डोर्स चाहिए और बाकी सीट्स तो मेरे पास कुछ है, रूम लैम्प्स भी मेरे पास है, टेबल्स, डेस्क, ये सारी चीजें वापस अभी मेरे को मंगवाने पड़ेंगे। तो ये चीजें मेरे को जल्दी से ऑर्डर करनी पड़ेगी। तो फिलहाल तो अपने होटल में कुछ कस्टमर्स आ चुके हैं, आई थिंक इनका चेकआउट है, तो मैं जल्दी से केस ले लेता हूँ। ओके चलो इनका भी चेकआउट ही है। ओके ये आखिरी बच गया, इनका भी चेकआउट है। चलो इनका भी मैंने केस ले लिया।
Have a nice day.
अभी ये रूम्स रेडी होने में तो टाइम लगेगा, यहाँ पर एड्स में कुछ पैसे बन गए। तो अभी मैं एक काम करता हूँ, जल्दी से जो भी सामान चाहिए ना वो मैं ऑर्डर कर देता हूँ। वैसे मैं सोच रहा हूँ बाथ टब एक काम करते हैं दो ऑर्डर कर देता हूँ, अगले रूम के लिए भी हो जाएगा, ये दोनों ऑर्डर करते हैं। वैसे सिंक मेरे पास पहले से ही है, डोर्स चाहिए होंगे, मैं एक काम करता हूँ ये दो मंगवा देता हूँ और साथ में ये भी दो मंगवा देता हूँ, तो क्या है कि दोनों रूम्स में हो जाएंगे। सीलिंग लैम्प शायद मेरे को एक और मंगवाना चाहिए, ये वाला मंगवा देते, ये काफी बढ़िया रहती है। टॉयलेट पेपर्स मैं एक्स्ट्रा ही मंगवा देता हूँ क्योंकि ये यूज होते रहते हैं। चेयर्स वैसे तो मेरे पास काफी सारे चेयर्स है, लेकिन मैं एक्स्ट्रा लगाने वाला हूँ क्योंकि क्या है कि इनसे मेरे को ज्यादा बोनस मिल जाती है, तो मैं ये दोनों ऑर्डर कर देता हूँ। वैसे भी ये दोनों मेरे पास एक एक पड़े हैं, वैसे मेरे पास रूम लैम्प्स भी पड़े हैं, लेकिन मैं काम करता हूँ ये भी एक्स्ट्रा ऑर्डर कर ही देता हूँ। और टेबल्स चाहिए होंगे मेरे हिसाब से, इस बार कौन सा टेबल ऑर्डर करूँ, ये वाला ऑर्डर कर देता हूँ, ये बढ़िया लगेगा। और इसके साथ ये वाला ड्रेसिंग टेबल भी ऑर्डर कर देता हूँ। टीवी के साथ ये टीवी टेबल भी, डेस्क भी हमें चाहिए होंगे, तो ये वाला पिछली बार मैंने यूज़ कर लिया, ये वाला यूज़ करते हैं। क्लोजर में व्हाइट कलर वाला ऑर्डर कर दिया। तो फिलहाल गाइस जो भी चीज़ें चाहिए तो वो तो मैंने यहाँ पर लगा दिया है, जो भी ज़रूरी है वो सारे सामान मैंने यहाँ पर ऑर्डर कर दिया है। दो हज़ार सात सौ डॉलर्स लगेंगे। ठीक है मैं ऑर्डर कर देता हूँ। अरे यार ये पूरा भर गया। I think मेरे हिसाब से मेरे को एक बाथ टब को निकालना पड़ेगा। हाँ मैं ये वाला निकाल देता हूँ। I think इनमें से कोई भी निकाल दूंगा तो भी चलेगा। चलो ठीक है मैं ये वाला निकाल देता हूँ। ओके तो मेरे हिसाब से अभी स्पेस हो चुका है तो अभी ऑर्डर कर देता हूँ। तो गाइस फिलहाल अपना ऑर्डर भी आ चुका है, जैसे कि तुम लोग देख पा रहे हो। सामान निकाला कि नहीं? ओके अभी तक इन लोगों ने नहीं निकाला है। वैसे जितना मेरे को लगता है ऑलमोस्ट इन लोगों ने निकाल दिया। तो मैं भी एक काम करता हूँ, इनको मदद कर देता हूँ। वैसे यहाँ पर ना कुछ खाली बॉक्सेस है, इनको मैं निकाल देता हूँ, इनकी वजह से ज़्यादा यहाँ पर स्पेस हो रही है। तो फिलहाल यहाँ पर जो भी खाली बॉक्सेस है वो तो मैंने यहाँ पर सेल कर दिया और इन लोगों ने ये सामान भी निकाल दिया, तो काफी बढ़िया है। तो अभी इसको जाने देते हैं। यार वैसे मेरे को बैरल्स भी चाहिए थे, वो मैंने ऑर्डर करना भूल गया। ओके इन मैडम का I think checkout है, चलो इनका केस ले लेता हूँ। तो अभी मैं एक काम करता हूँ, बैरल्स को ऑर्डर कर देता हूँ, ये जरूरी होते। वैसे साथ में मैं फ्यूल भी ऑर्डर कर देता हूँ और ऊपर से ये प्लेक्स भी मेरे को चाहिए होंगे, ये भी मैं कुछ ऑर्डर कर देता हूँ। डिस्पोजल बैरल्स में पांच ऑर्डर कर देता हूँ, ज़्यादा स्पेस होगा तो बेकार होगा। पांच मेरे हिसाब से काफ़ी टाइम तक काम आ जाएंगे। तो चलो स्मॉल वैन में मंगवा देता हूँ। ओके तो अपना ये वाला ऑर्डर भी आ चुका है। यार ये लोग प्लेक्स निकाल देंगे तो दिक्कत हो जाएगा। I think अभी अभी आया है ये तो। चलो ठीक है फिलहाल ये सारी चीज़ें तो ये लोग निकाल देंगे, मेरे को बस प्लेक्स चाहिए थे, ये मैं यहाँ पर लगा देता हूँ। वैसे मेरे हिसाब से ये लोग बैरल्स नहीं निकालते हैं, इनको मैं निकाल कर यहाँ पर लगा देता हूँ। ये स्विच बोर्ड्स अभी मेरे को काफ़ी ज़रूरत होंगे, तो मैं एक काम करता हूँ, एक यहाँ पर बाहर रख देता हूँ। वैसे क्या है कि ये मैं बाहर भी रखूँ ना तब भी ये लोग निकाल देते हैं, तो वही दिक्कत है। तो फिलहाल अभी तो काफ़ी सारे सामान भी आ चुके हैं, मैंने ऑर्डर कर दिया। तो जल्दी से डोर्स वगैरह सारी चीज़ें मैं जल्दी से लगा देता हूँ। तो अभी बाथ टब तो एकदम बढ़िया वाला मंगवाया था यार, ये देखो कितना मस्त है, काफी बढ़िया है ना। वैसे सिंक तो मैंने पहले से लगा दिया, टॉवल मेरे को लगाना है, टॉयलेट तो मैंने लगा दिया। तो अभी यहाँ पर बाथरूम के लिए कारपेट लगा देता हूँ और होल्डर्स यहाँ पर यूज होंगे, तो ये बाथ हीटर मैं यहाँ पर लगा देता हूँ। यार ये पूरा मैच हो गया, यहाँ पर लगा देते। हाँ यहाँ पर ये बढ़िया लग रही है। और साथ में एक ये वाला होल्डर मैं यहाँ पर लगा देता हूँ और ये क्लोथ हैंगर भी चाहिए होंगे तो यहाँ पर एक लगा देते हैं। हैंड ड्रायर भी मैंने ऑर्डर किया था तो ये यहाँ पर ग्लास में ये वाला यहाँ पर लगाता हूँ। ये बढ़िया नहीं लग रही है ना, ये बढ़िया नहीं लग रही है यार, ये वाला लगाते हैं, ये एकदम बढ़िया लग रही है। हाँ ये बढ़िया है। और भी मेरे पास कुछ होल्डर्स है ये टॉयलेट पेपर के लिए, तो ये यहाँ पर लगा देता हूँ। और टवल के लिए एक यहाँ पर लगा देते हैं। वैसे मैंने टॉयलेट पेपर यहाँ पर लगाया है ना, ये भी मैं लगा देता हूँ। टवल भी चाहिए होगा, ये ब्लैक कलर वाला टवल लगा देता हूँ, ये काफी बढ़िया लगेगा। चलो मैंने टवल भी यहाँ पर लगा दिया। I think bathroom में जो भी चीजें लगाना है ना वो सारे तो मैंने यहाँ पर लगा दिया, तो ये काफी बढ़िया है। तो अभी इस दरवाजे को बंद कर देता हूँ। मैं सोच रहा हूँ इस तरफ टीवी लगा दूंगा तो काफी बढ़िया लगेगा। हाँ मैं इसी तरफ टीवी लगाने वाला हूँ, ये बढ़िया लगेगा। ये मैंने एकदम कर्वड वाला टीवी मंगवाया, एकदम फोर के वाली। और यहाँ पर ही मैं एसी।
पे लगा देता हूँ। आई थिंक ये ऐसे उल्टा लग रहा है। हाँ मेरे हिसाब से इस तरीके से लगता है, एकदम पता चला ऊपर हवा जा रही है। और इसका आउटडोर यूनिट भी लगा देता हूँ, नहीं तो ये चलेगा ही नहीं। आई थिंक यहाँ पर मेरे को लगाना है। हाँ चलो बढ़िया लग चुका है। तो अभी मैंने इसके लिए ना ड्रॉर्स भी मंगवाया। आई थिंक ये बड़े वाले है क्या? हाँ ये बड़े वाले है यार। एक बार मैं सबसे पहले इस तरफ लगा कर देखता हूँ। हाँ अभी ठीक है, एकदम मेरे को कोने पे लगाना पड़ेगा एकदम। चलो मेरे हिसाब से अभी काफी बढ़िया लग रही है। एक और ड्रॉर मैं यहाँ पर लगा देता हूँ। ओके अभी तो ये काफी बड़े ड्रॉर्स है यार। इसके लिए तो मैंने लैंप्स भी ऑर्डर किया। आई थिंक ये वाले लगाते हैं। ओ भाई ये लैंप्स तो और भी बढ़िया लग रही है और ये मैच भी कर रही है तो काफी बढ़िया लग रही है। वैसे यार यहाँ पर मैंने पिल्लोस नहीं लगाया था, ये वाला पिल्लोस लगा देता हूँ। ओके यहाँ पर भी मैं एक और पिल्ला लगा देता हूँ। चलो बढ़िया। तो अभी मैं सोच रहा हूँ डेस्क ना यहाँ पर ही लगाते हैं, यहाँ पर ही बढ़िया लगेगा। और इसके लिए मेरे को शीट्स भी चाहिए होंगे। हाँ मैं सोच रहा हूँ ये वाला लगा दूँ, नहीं यार ये वाला लगाते हैं। हाँ आई थिंक ये काफी बड़ा है, ये वाला लगा देता हूँ। ओ ये तो बहुत ज्यादा स्पेस ले लेगा यार, फिर बाथरूम में जा ही नहीं पाएंगे। मेरे को वो छोटा वाला सीट ऑर्डर करना पड़ेगा, नहीं तो मैं इसका प्लेस चेंज कर देता हूँ। इस बार मैं सोच रहा हूँ ये यहाँ पर लगाते हैं। हर बार ना मैं वहां पर ही लगा रहा हूँ। वैसे भी ये काफी बड़ा रूम है तो मेरे हिसाब से उतना फर्क नहीं पड़ेगा। और अभी ये वाला जो चेयर है ये यहाँ पर लगा देता हूँ, तो अभी ये काफी बढ़िया रहेगा। और साथ में मैं इसके लिए ना एक पंखा भी यहाँ पर लगा देता हूँ। यहाँ पर मेरे को नहीं लगता कोई हवा आएगा। वैसे बेड के ऊपर भी मेरे को एक पंखा रखना पड़ेगा। चलो बेड के ऊपर भी मैंने पंखा रख दिया। वैसे हीटर तो है ही, अगर ठंडी लगेगा तो हीटर ऑन करेंगे, अगर गर्मी लगेगा तो फैन ऑन करेंगे। वैसे एसी तो एनी टाइम चालू ही रहेगा। तो अभी माइक्रोवेव भी चाहिए होगा, तो माइक्रोवेव मैं यहाँ पर लगा देता हूँ। तो अभी इन बुक शेल्फ्स को ना मैं यहाँ पर लगा देता हूँ, एकदम इस तरीके से लगाते हैं ताकि बढ़िया लगे। और दूसरा मैं यहाँ पर लगा देता हूँ, अभी देखते कैसा लग रहा है। ओके ये काफी बढ़िया तो लग रही है। मेरे हिसाब से मैं इसको इस तरीके से लगाऊंगा ना, आई थिंक ये बढ़िया लगेगा। थोड़ा सा क्या है कि इसकी वजह से लाइट आ रही है ना तो ज्यादा ब्राइट लग रही है, तो मैं एक काम करता हूँ इसको यहाँ पर लगा देता हूँ। तो अभी देखते हैं। हाँ ये देखो यार, यार ये लाइट काफी बढ़िया यार। एक ही लाइट मैंने लगाया पूरा कमरे को मतलब इतना ज्यादा उजाला कर दिया इसने। वैसे मेरे पास और भी कुछ रूम लैंप्स भी है, तो मैं चाहिए तो ये भी यूज कर सकता हूँ। एक मैं यहाँ पर लगा दूँ क्या? आई डोंट थिंक इसका उतना जरूरत है। वैसे मेरे पास बुक्स भी है तो मैं जल्दी से यहाँ पर बुक्स भी लगा देता हूँ। तो गाइस इस बार तो मैंने ये छोटा वाला क्लॉक मंगवाया, वो बड़ा क्या है कि ज्यादा स्पेस लेता है ना, तो इसलिए मैंने ये वाला मंगवा दिया। वैसे एक्सेसरीज में मेरे पास मिरर भी है। मैं एक काम करता हूँ, ड्रेसिंग टेबल तो मैंने ऑर्डर किया है ना। हाँ ये देखो ड्रेसिंग टेबल तो है यहाँ पर यार, लेकिन आई थिंक मैंने सोफा इस बार ऑर्डर नहीं किया था यार, ये क्या कर दिया मैंने। फिर फिलहाल ड्रेसिंग टेबल मैं यहाँ पर लगा देता हूँ, या फिर बेड के बाजू में भी लगा सकता हूँ। आई थिंक बेड के बाजू में नहीं होगा, यहाँ पर मेरे को इसे लगाना पड़ेगा। तो इसके लिए तो ये वाला सीट मैं लगा देता हूँ, ये काफी बढ़िया लगता है। तो क्लोजेट भी मेरे पास है, क्लोजेट कहाँ पर रखूँ? आई थिंक क्लोजेट मैं इसके बाजू में लगा देता हूँ। हाँ बढ़िया लगेगा एकदम। यहाँ पर ही सारे सामान है। एक काम करता हूँ, कुछ ज्यादा ही नजदीक लगा दिया, थोड़ा सा इस तरफ लगाता हूँ। हाँ अभी बढ़िया है। जैसे मैंने कारपेट्स भी लेकर आया, ये वाला कारपेट यहाँ पर लगाते हैं। यार ये रूम सबसे बड़ा है यार। यार वैसे मैं सोच रहा हूँ मैं इनमें से ना एक रूम अपना पर्सनल रूम बना दूं।
वैसे तुम लोगों में से कुछ लोग comment किया भाई आप अपना कुछ पर्सनल रूम बना दो जो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगे। तो मेरे हिसाब से इस तरीके से कोई रूम अगर मैं रखूँगा अपना पर्सनल के लिए तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहेगा, लेकिन अगर इतना दूर रहेगा ना तो बढ़िया नहीं रहेगा यार। मैं सोच रहा हूँ रूम नंबर वन या फिर रूम नंबर टू ऐसे रूम्स में रहेंगे ना तो बढ़िया रहेगा। तो क्या है कि जल्दी से मैं ऑफिस में पहुँच सकता हूँ। लेकिन रूम नंबर वन क्या है कि थोड़ा सा छोटा है, वो एक दिक्कत है। वैसे भी हम अकेले ही रहते तो इतना बड़ा रूम का क्या ही ज़रूरत है, ये तो पूरा रूम नहीं पूरा घर कह सकते हो, इतना बड़ा है। फिलहाल मेरे पास यहाँ पर कुछ सीट्स है तो मैं इस बार भी सीट्स ही यूज़ करने वाला हूँ क्योंकि इसमें ज़्यादा बोनस मिलती है। और मेरे पास ये वाला भी एक सीट है तो ये भी यहाँ पर लगा देते, एकदम इसमें आराम से बैठकर देख सकते और ये काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल भी है तो काफ़ी बढ़िया भी लगेगा उनको। वैसे मेरे हिसाब से यहाँ पर मैं एक रूम लैम्प भी लगा दूंगा तो ये काफ़ी बढ़िया लगेगा, इसकी वजह से मेरे को बोनस भी एक्स्ट्रा मिल जाएगा। वैसे मेरे पास एक और रूम लैम्प भी है तो मैं यहाँ पर एक लगा देता हूँ, या फिर ये थोड़ा सा बकवास लग रहा है क्या? हाँ नहीं तो मैं एक काम करता हूँ यहाँ पर लगा देता हूँ और इसको इस तरीके से लगाते हैं। चलो अभी देखो एकदम पूरा एक फ्रेम के तरीके से लग रहा है, इधर एक मैंने लगाया, इधर एक है और ये भी दो है तो काफी बढ़िया लग रही है। एकदम आराम से बैठकर टीवी देख सकते हैं या फिर किताब वगैरह पढ़ना है तो वो भी कर सकते हैं। एसी तो ऑन ही रहेगा। अभी मैं एक बार चेक कर लेता हूँ और कुछ चीजें है क्या मेरे पास। ओके मैंने तो डेस्क तो लगाया ही नहीं यार, ये कैसा भूल गया मैं। फिलहाल एक काम करते हैं डेस्क भाई यहाँ पर लगा देता हूँ एकदम बढ़िया तरीके से, काफी बढ़िया है। चलो अब ये काफी बढ़िया लग रही है। तो मेरे हिसाब से जो भी चीजें है वो तो मैंने लगा दिया, बस एक कारपेट रह गया, एक कारपेट मैं यहाँ पर लगा देता हूँ और साथ में ये मिरर भी बच गया, ये मिरर मैं यहाँ पर लगा देता हूँ। मेकअप करने के लिए तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट तो मिरर ही होगा ना। ओके चलो मेरे हिसाब से अभी जितने भी चीजें मैंने ऑर्डर किया ना वो सारे तो मैंने यहाँ पर लगा दिया। तो मेरे हिसाब से अभी ये कमरा पूरी तरीके से कंप्लीट हो चुकी है। वैसे यार मेरे हिसाब से इतने सारे चीजें मैं एक ही जगह पे लगा दे रहा हूँ। यहाँ पर तो वैसे भी स्पेस इतना ज्यादा बाकी है। आ, मैं इसको निकाल देता हूँ यार, कुछ ज्यादा कंजेस्टेड जैसा लग रहा है। यहाँ पर इतना स्पेस है ना तो मैं यहाँ पर लगा देता हूँ ना। चलो ये यहाँ पर लगेगा तो बढ़िया रहेगा। और यहाँ पर इसको मैं थोड़ा सा इस तरफ लेकर आ जाता हूँ। ओके चलो बढ़िया, अभी काफी अच्छे से स्पेस भी है। हाँ मेरे हिसाब से अभी काफी बढ़िया लग रही है। ये रूम इतना बड़ा है ना, पूरा घर ही कह सकते हो, इतना बड़ा कमरा है। फिलहाल तो बाथरूम में पूरा शॉर्ट हो चुका है, तो इसका मतलब रूम नंबर 19 भी रेडी हो चुकी है इसी के साथ। वैसे आप comment कर कर बता देना कि आपको कौन सा रूम सबसे ज्यादा पसंद आया। फिलहाल अभी दरवाजे को बंद कर देते तो अभी एक ही कमरा बच गया जिसको मेरे को कंप्लीट करना है। यहाँ पर टाइल्स लगाना है, पेंट लगाना है। एक बार टाइल्स और पेंट खत्म हो गया तो बाकी सारी चीजें भी मैं ऑर्डर कर देता हूँ। तो फिलहाल तो यहाँ पर इतने सारे कस्टमर्स आ गए, मेरे हिसाब से ये सारे चेकआउट के लिए आए होंगे। तो मैं जल्दी से यहाँ पर कीज ले लेता हूँ। ओके I think इनका भी चेकआउट है, चलो इनका कमरा भी मैंने ले लिया। तो अभी जितने भी कमरे थे वो सारे चेकआउट हो चुके हैं। तो मेरे हिसाब से ये कुछ तो रेडी हो चुके हैं और बाकी रेडी होने में तो टाइम लगेगा। मैं एक काम करता हूँ, इसका भी जो सर्विसिंग है ना इसे ओपन करके रख देता हूँ ताकि जल्दी से वो सामान भर देगा।
तो अभी बस रूम नंबर ट्वेंटी बच गया। मैं एक काम करता हूँ यार, इसके लिए जो भी सामान चाहिए ना वो भी मेरे को ऑर्डर करने हैं। वैसे मेरे को एक बार चेक करना पड़ेगा कौन सा चीज़ मेरे पास है कौन सा चीज़ मेरे पास नहीं है। एक बार पेंटिंग हो जाएगा ना तो वो भी मैं देख लूंगा, लेकिन उससे पहले यार अभी तक इसने सामान नहीं निकाला क्या? ओके वैसे भी ये सामान ये नहीं निकालता है तो मैं ही निकाल देता हूँ। यहाँ पर इन्हें रख देता हूँ। तो सारे सामान को तो मैंने निकाल दिया, तो अभी इसको जाने देते हैं। तो वैसे सबसे पहले मेरे को एक बार चेक करना पड़ेगा कि कौन सा टाइल्स मेरे पास है और कौन सा नहीं है। ये वाले भी कुछ टाइल्स मेरे पास है, लेकिन मैं ये यूज़ नहीं करने वाला। मैं सोच रहा हूँ ये वाला टाइल्स यूज़ करते ये काफ़ी बढ़िया लगेगा। तो मैं ये एक बार ये टाइल्स यूज़ कर कर देखता हूँ, मेरे हिसाब से तीन से अपना काम बन जाएगा। ओके I think मेरे हिसाब से कम पड़ने वाले ऐसा मेरे को लग रहा है। हाँ ये कम पड़ने वाले हैं। हाँ मेरे को और चाहिए होंगे, एक बार मेरे को देखना पड़ेगा। वैसे मैंने तो बहुत सारे टाइल्स ऑर्डर करके रखे हैं, शायद कम पड़नी नहीं चाहिए। इस बार मैं सोच रहा हूँ कि सीलिंग टाइल्स भी यूज़ करूँ क्या? वैसे ये मेरे पास पड़े ही है, लेकिन ये दो बॉक्सेस में तो काम नहीं बनेगा, मेरे को और भी चाहिए होंगे यहाँ पर। यार यहाँ पर तो कितने सारे खाली बॉक्सेस है, इनको मेरे को सेल करनी चाहिए। क्या है कि मेन थिंग यही है ना कि हमें स्पेस रहेगा तभी, तो इसीलिए इसको मेरे को सेल कर देना है। ओके चलो ये वाली टेल्स तो मेरे को मिल चुके, तो ये काफी बढ़िया है। चलो ये वाली टेल्स भी मेरे को मिल चुके, तो सेलिंग के लिए कोई दिक्कत नहीं यार। मैंने इतने सारे टेल्स ऑर्डर करके रखे हैं ना, तो मेरे को नहीं लगता यहाँ पर कोई भी चीज़ का मेरे को कम पड़ने वाली है। हर एक चीज़ ना अपने वेयर हाउस में है ही। तो फिलहाल अभी इसको लेकर चलते हैं। इस बार नहीं तो मैं सोच रहा हूँ यार, हर बार मैं सिर्फ पेंट ही कर रहा हूँ। वैसे कुछ कुछ जगह पे मैंने वॉलपेपर्स यूज किया, तो मैं सोच रहा हूँ इस बार भी वॉलपेपर्स यूज करते हैं। अभी यहाँ पर पूरी तरीके से मैं वॉलपेपर्स यूज करने वाला हूँ, एकदम कुछ अलग करते हैं, देखते हैं कैसा होगा। हर बार तो वैसा मैं सिर्फ कलर्स ही यूज करता हूँ ना, तो इस बार ये वाली टेल्स भी यूज कर कर देखते। अभी तो इसका जरूरत नहीं, यहाँ पर फेंक देता हूँ। ओके चलो यहाँ पर मैंने पूरा सीलिंग तो कंप्लीट कर दिया, यहाँ पर थोड़ा सा बच गया, तो अभी इसका भी कोई जरूरत नहीं, यहाँ पर मैं फेंक देता हूँ। वैसे गाइस रूम नंबर नाइन को ना मैंने पूरी तरीके से सिर्फ वॉलपेपर से ही सजाया, जैसे कि तुम लोग देख सकते हो। वैसे मैं सच में बोलो एकदम अलग ही कमरे में आ गया ऐसा फील आ रही है, लेकिन काफी बढ़िया भी लग रही है। ये देखोगे तो और भी कुछ अलग ही लेवल लगेगा, एकदम स्पेसशिप में जैसा आ गया उस तरीके से लगेगा। तो ये भी काफी बढ़िया है। तो फिलहाल मैं इस वॉलपेपर के भी यूज कर सकता हूँ, लेकिन ये बाथरूम में ठीक है मेरे हिसाब से। ये मैं अभी यूज नहीं करने वाला हूँ, ये भी यूज नहीं करने वाला हूँ, ये तो सीलिंग के लिए है यार। ना वॉलपेपर्स उतना मस्त नहीं रहते, वॉलपेपर्स मैं सोच रहा हूँ यूज नहीं करते, ये कलर्स ही यूज करते, यही काफी बढ़िया लगेगा यार। यहाँ पर अंदर बारिश कैसा हो रही है यार, ये देखो ऊपर से बारिश हो जा रही है, ये क्या बकवास सी चीज है। फिलहाल यार मैं बहुत टाइम से अपने दुकान में गया ही नहीं, यहाँ पर इतने सारे कस्टमर्स क्यों हैं यार अपने। अरे यार यहाँ पर क्या हो रही है, अबे यार ये देखो पूरा ट्रैफिक जाम लग चुका है। वैसे इनको फ्यूल भरना की नहीं है यार, क्या है पता ही नहीं चल रहा यार। वैसे इनको फ्यूल भरना है क्या? नहीं यार इनको फ्यूल नहीं भरना है यहाँ से, नहीं नहीं यहाँ से भी इनको, इसको भी फ्यूल नहीं भरना है। अरे यार मेरे को लगा बहुत ही अच्छा खासा सेल्स हुए होंगे, लेकिन यहाँ पर आकर देखता हूँ तो ये देखो यार, ओ अपना ये भी फंस गया यार, क्या दिक्कत है, ये हर बार होता ही रहता है। फिलहाल मैं एक काम करता हूँ, जल्दी से इस बटन को प्रेस करते हैं। ये गाड़ी भी यहाँ पर पता नहीं कैसा फंस गया। ओके मेरे हिसाब से अभी देखते हैं ट्रैफिक जाम क्लियर हुआ कि नहीं। चलो अभी तो ट्रैफिक जाम क्लियर हो चुका है। मैंने बहुत पहले पेट्रोल ऑर्डर किया था यार, मेरे को भी याद नहीं मैंने कब ऑर्डर किया था ये। अरे यार अभी भी ये ट्रैफिक जाम लग चुका। अबे यार इसको देखो, इसे निकालो यहाँ से यार। ये लोग ना कुछ ना कुछ गड़बड़ करते रहते। मैंने यार बहुत पहले ऑर्डर किया था यार, ये अभी आया फ्यूल भरने के लिए। अभी मैं क्या ही बताऊं, अभी इतना टाइम खराब हुआ ना। वैसे अपने यहाँ पर इन एम्प्लॉयज के लिए तो मेरे को पैसे देना ही पड़ेगा, अगर ये रेस्ट भी लेंगे तब भी मेरे को इनको पैसे देना पड़ेगा। ये काफी बकवास सी चीज है यहाँ पर। चलो ठीक है, यहाँ पर कुछ सामान तो सेल हो चुके हैं तो ये काफी बढ़िया है। वैसे और भी बहुत सारे सामान यहाँ पर बाकी है तो ये भी धीरे धीरे सेल होते रहेंगे तो ये काफी अच्छा है। फिलहाल यहाँ पर सेल्स यार बहुत कम है यार, सिर्फ पांच हजार ही किया था, ज्यादा सेल्स तो हुआ ही नहीं। खैर ठीक है, मैं यहाँ पर भी पैसे कलेक्ट कर लेता हूँ। सेवेंटी थाउजेंड तक हो चुके हैं, ये मेरे हिसाब से बहुत सारे पैसे हैं। पहले तो मेरे पास पैसे होते ही नहीं है, लेकिन अभी तो मेरे पास इतने सारे पैसे हैं। आई थिंक मैं अभी ये सारे कमरे भी अगर चाहूँ ना पूरा रेनोवेट कर सकता हूँ, हर एक चीज मैं वापस ऑर्डर कर सकता हूँ, उतने सारे पैसे हैं यार। तुम अगर पकड़ लो एक रूम को बनाने के लिए पाँच हजार डॉलर्स भी लगे, मतलब वैसे उतना लगता ही नहीं है, चार हजार डॉलर से ही काम हो जाता है। अभी तुम हजार डॉलर एक्स्ट्रा इंक्रीज कर दो, पांच हजार डॉलर्स भी दे दोगे ना, दस रूम्स को कंप्लीट करने के लिए कम से कम तुम्हें पचास हजार चाहिए और बीस रूम को कंप्लीट करने के लिए और पचास हजार चाहिए होंगे, मतलब एक लाख डॉलर्स चाहिए होगा। वैसे अभी बस तीस हजार डॉलर्स ही चाहिए। ये रूम्स तो अभी सारे के सारे रूम्स अभी अवेलेबल है। अगर मैं चाहूँ तो इन रूम्स को दे दूंगा ना तो कम से कम मेरे को और दस हजार मिल जाएगा। तो सबसे पहले मॉडल होटल को ओपन कर देते हैं और एड्स में देखो भाई छह हजार यहाँ से ही मेरे को मिल जा रहे हैं। अभी तुम बताओ सेवेंटी एट थाउजेंड तो यहाँ पर ही हो गया, और ऊपर से मैंने हर एक अपग्रेड भी कर दिया और ये गाड़ियाँ भी खरीद लिया, जो भी डिलीवरी व्हीकल्स है वो भी मैंने खरीद के रखे हैं, और ऊपर से अपना दुकान इतना ज्यादा फिल कर दिया कि मेरे हिसाब से काफी टाइम तक मेरे को सेल्स होते रहेंगे। लेकिन यार और अच्छे से होगा तो बढ़िया होगा। मेरे को लगा यहाँ पर ज्यादा से पैसे मेरे को मिलेंगे। यार फ्यूल भरने के लिए कोई अभी तक आया नहीं, फ्यूल नहीं है क्या? ओके फ्यूल तो बहुत ज्यादा है लेकिन कोई अभी तक आया नहीं। अगर ये ट्रैफिक जाम ज्यादा नहीं होता ना तो मेरे को यहाँ पर फ्यूल में भी बहुत सारे पैसे हो जाते। यार ये देखो ये गाड़ी बेचारा फंस गया, इसको मेरे को निकालना पड़ेगा यहाँ पर। चलो इसे मैं निकाल ही देता हूँ। वैसे अभी बहुत सारे रूम्स अभी अवेलेबल हो चुके हैं। मेरे हिसाब से मेरे को जल्दी से रूम नंबर ट्वेंटी को भी कंप्लीट करना पड़ेगा और इन रूम्स को भी मेरे को रेनोवेट करनी पड़ेगी। तो फिलहाल तो इनको तो कमरा चाहिए तो मैं जल्दी से रूम दे देता हूँ। आई थिंक रूम सारे अवेलेबल हो गए होंगे। चलो मैं इनको रूम दे देता हूँ, चार सौ डॉलर्स मेरे को मिल जाएंगे। यहाँ पर इनको भी रूम दे देता हूँ, सिक्स आवर्स के लिए ही चाहिए था। तो गाइस अभी फिलहाल काफ़ी सारे कस्टमर्स आ चुके हैं, तो जल्दी जल्दी से क्या है कि मैं इनको कमरा दे देता हूँ। ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए ही चाहिए था। ओके मैडम आप बताओ आपको कितना टाइम के लिए चाहिए? थर्टी सिक्स आवर्स। चलो ठीक है, इनको भी मैं रूम दे दिया। ओके इनको तो सिर्फ बारह घंटे के लिए ही चाहिए था, इनको भी मैंने कमरा दे दिया। अभी तो बस एक ही रूम बचा है, वो है रूम नंबर नाइनटीन। तो मैं जल्दी से इसको भी रूम दे देता हूँ। टू सिक्सटी फाइव डॉलर्स का सिर्फ बोनस मिल रही है, तो ये तो काफ़ी बढ़िया है। तो मैं जल्दी से इसको रूम दे देता हूँ। वैसे अभी एक और कस्टमर भी है, रूम नंबर ट्वेंटी रेडी होने में तो काफ़ी टाइम लगेगा। आई थिंक ये शायद चेकआउट के लिए आया है। एक काम करता हूँ, इसको थोड़ी देर वेट करने के लिए बोल देता हूँ। ओके सर तो आप बताए। ओके चेकआउट के लिए नहीं आया था, मेरे को लगा ये चेकआउट के लिए आया था। फिर फिलहाल अभी अभी तो मैंने कमरा दिया है, तो ये सारे चेकआउट होने में तो बहुत टाइम लगेगा। तो सर इसका मतलब आपको तो रूम नहीं मिल सकता, आपको जाना पड़ेगा, और ना ही आपको भी रूम नहीं मिल सकता, आपको भी जाना पड़ेगा। तो गाइस अभी रूम नंबर ट्वेंटी को भी मैं कंप्लीट करने वाला हूँ, लेकिन इसके लिए कौन सा कलर यूज करें? हाँ इतने सारे कलर्स है ना यार, ये वाला कलर आई डोंट थिंक कि मैंने यूज किया है। मैं इस बार ये वाला कलर यूज करता हूँ, ये काफी बढ़िया लगेगा। और इसके साथ में मैं सोच रहा हूँ ये वाला कलर यूज करते हैं। यार इसको क्या हो गया यार, ये मैंने बहुत टाइम से देखा है, ये काफी देर से यहाँ पर ही फंस गया। मेरे को लगा रूम चेकआउट होने के बाद ये चला जाएगा, लेकिन अभी भी फंस के ही रह गया। एक काम करता हूँ, इसको अब मैनेज करते हैं और अनस्टक करने की कोशिश करता हूँ। शायद यही है क्या? शायद ये नहीं, ये है। इसे मैंने अभी अनस्टक कर दिया। तो अभी एक बार मेरे को चेक करना पड़ेगा ये ठीक है कि नहीं। हाँ चलो ठीक है, बढ़िया, अभी ये चला गया तो काफी अच्छा है। तो फिलहाल मैं इन कलर्स को लेता हूँ। वैसे यहाँ पर क्या है कि मैंने ऑलरेडी वॉलपेपर्स यूज किया है, तो उसी तरीके से मेरे को कलर्स भी लगाना पड़ेगा। तो फिलहाल तो ये वाला कलर लगा कर देखते हैं कैसा लग रहा है। और इम्पोर्टेंट बात यह है कि यहाँ पर मैच भी करना पड़ेगा। देखते हैं यार, गलती से ना मैंने यहाँ पर भी कलर लगा दिया, यहाँ पर मेरे को दूसरा कलर यूज करनी थी, ये वाला कलर। तो ये वाला कलर लगा कर देखते हैं कॉम्बिनेशन कैसा है। ओके आ, उतना बढ़िया तो नहीं लग रही है। और ये कलर्स मैच यार ठीक से लग ही नहीं रहा। एक काम करता हूँ मैं पूरा कंप्लीट कर कर देखूँ क्या? नहीं नहीं यार बिल्कुल भी मैच नहीं कर रही है। आई डोंट थिंक ये मैच कर रही है। अगर मैं सच में बोलूँ ऊपर ये कुछ अलग टाइल्स लग रहा है, इस टाइप का कलर होगा तो बढ़िया होगा। और नीचे भी थोड़ा सा अलग टाइप का है, या फिर मैं सोच रहा हूँ ये व्हाइट कलर यूज कर लूँ क्या? ये एक बार लगा कर देखते हैं। हाँ ये व्हाइट कलर ही है ना, वैसे तो ये व्हाइट कलर नहीं है। नहीं यार ये वाली कलर कॉम्बिनेशन मेरे को बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। मेरे हिसाब से मेरे को कुछ दूसरा कलर्स को ट्राई कर लेनी चाहिए। तो फिलहाल गाइस ये वाली कलर एक बार ट्राई कर कर देखते हैं। मेरे को तो ये वाली कलर लग रही है, बढ़िया लगेगा। मेरे हिसाब से उतना भी बढ़िया तो नहीं लग रही है यार। वैसे ना एक काम करता हूँ, रुको थोड़ा सा और पेंट कर कर देखते हैं। चलो वैसे ये पेंट तो मेरे को काफी बढ़िया लगा यार। एक मिनट यार, यहाँ पर ना लाइट्स अच्छे तरीके से मैंने नहीं लगाया। वैसे भी मैंने कुछ सीलिंग लैंप्स ऑर्डर किया था, ये देखो ये बढ़िया वाला मैंने ऑर्डर किया, ये मैं एकदम बीच में यहाँ पर लगा देता हूँ। तो अभी इस स्विच को ऑन कर कर देखते हैं। ओके तो अभी जो कलर्स है मेरे हिसाब से बढ़िया ही लग रही है। देखो वॉलपेपर तो वैसे बहुत बढ़िया लग रहा है। अगर मैं कलर कॉम्बिनेशन के बताऊं तो ये वाली कलर मेरे को पसंद आया और ये कुछ ज़्यादा ही ऑरेंज कलर हो चुका है और उतना बढ़िया भी नहीं लग रही है। तो फिलहाल एक काम करते हैं, सबसे पहले मैं इस साइड भी कलर कंप्लीट कर देता हूँ। ओके चलो, तो कलर तो कंप्लीट हो चुका है और सच में बोलूँ ये कलर मेरे को बहुत ज़्यादा पसंद आया। तो अभी इस साइड मेरे हिसाब से मेरे को कलर चेंज कर लेनी चाहिए। ये वाला कौन सी कलर है? ये वाला कलर एक बार ट्राई कर कर देखता हूँ। ओके आई थिंक ये जो कलर्स है मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छे से मैच किया है। तो मैं जल्दी से यहाँ पर पेंट कर देता हूँ। चलो बढ़िया, तो पेंटिंग तो हो चुकी है। मेरे हिसाब से ये दोनों कलर्स काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। यार ये लाइट की वजह से कभी कभी बढ़िया लग रही है और कभी कभी बढ़िया नहीं लग रही है। वैसे मैं सच में बोलूँ ये कलर काफ़ी मस्त है और ये वाला कलर भी बहुत मस्त है। तो मैं जल्दी से बाथरूम में भी पेंट कर देता हूँ। वैसे आई थिंक मेरे को पेंट और भी चाहिए होगा। ये वाला कलर तो हो चुकी है, हाँ मेरे को और चाहिए होगा। ओके यार यहाँ पर ना बहुत बार ट्रैफिक जाम होता ही जा रहा है यार, इतना बार थोड़ी ट्रैफिक जाम होता है यार। ओके फिलहाल तो अपनी दुकान में सेल्स कैसे हो रहे हैं? वैसे मेरे हिसाब से काफी अच्छे से ही सेल्स हुए हैं, लेकिन मेरे हिसाब से अभी कोई कस्टमर आया ही नहीं होगा काफी टाइम तक। और अपना पेट्रोल पंप में भी कुछ भी सेल हुआ ही नहीं यार। ये देखो वाप यार यार ये तो चोर लोग है, ये चोर लोग वापस आने वाले हैं। रुको रुको भाई, इस बार तो पहले ही मिल गया। रुको इसे मारो यार, रुको। मेरे हिसाब से एक काम करता हूँ, रुको इसको ना मैं कंट्रोल करता हूँ। बड़ा आया चोरी करने है ना, चोरी करने के लिए आया। रुको रुको रुको, इसको उल्टा ही जाने देता हूँ। ले भाई तू जा, तू बस इधर ही घूमते रहे। इसको रुको, इसको वापस कंट्रोल करता हूँ। ए पुलिस ऑफिसर आया ना, देखते हैं पुलिस ऑफिसर क्या करते हैं। इसको अंदर लेकर चलते हैं। <laughs> बेचारे को अभी अंदर जाने पड़ेगा। <laughs> यार पुलिस वाला भी ये देखो पेट्रोल भरने के लिए आ गया यार। ये वापस कहाँ पे जा रहा तू? मेरे को पता है तू क्यों आया, तू अभी यहाँ से इधर से ही जाएगा तू। ओके आई थिंक वो मेरे हिसाब से वो आ जाएगा, इसको मैं जाने देता हूँ, नहीं तो चोरी कर लेगा ना। कंट्रोल नहीं कर पा रहा यार। आ, रुको रुको रुको, आई थिंक मैं इसके सामने मार दूंगा तो दिक्कत हो जाएगा क्या? नहीं पुलिस तो यहाँ पर ही है, ये चला भी जाएगा शायद। ओके यार इस बार ना जो रॉबरी होनी थी वो हुआ ही नहीं। आ, मैं इस एरिया के पास नहीं जा सकता हूँ। ए रुक यार रुक यार, पुलिस के सामने आया था यार चोरी करने के लिए, मैं इधर कैसे पहुंच गया? खैर उसको तो मैंने मार दिया, अभी उसको लाश को भी जल्दी से ठिकाना लगा देता हूँ। बेचारा अभी बस आने ही वाला था चोरी करने के लिए, मैंने यहाँ पर ही उसको मार दिया। चलो जल्दी से एसिड भी मैंने डाल दिया। वापस ट्रैफिक जाम हो चुका है क्या? नहीं नहीं नहीं, चलो अभी तो बढ़िया ही है। चलो बढ़िया, तो पेंट तो अभी कंप्लीट हो चुकी है। वैसे यार मैं अगर सच में बोलूं सीलिंग थोड़ा सा मेरे को पसंद नहीं आया है ना, थोड़ी सी ये मैच नहीं कर रही है। और ये जो कलर से मेरे को काफी ज्यादा पसंद आया, मेरे हिसाब से ये कलर्स बहुत ही बढ़िया लग रही है और टेल्स भी काफी ज्यादा सूट हुए। बस ये सीलिंग ही मेरे को ऐसा लग रहा है कि उतना बढ़िया नहीं लग रही है। नहीं तो मैं सोच रहा हूँ व्हाइट कलर ही कर दूं क्या, देखते हैं। ओके तो पेंट तो मैंने कर दिया। अभी ये मत पूछो कि मैं ये वाला कलर क्यों किया। वैसे मेरे को तो ये वाली कलर काफी बढ़िया लगा। और यहाँ पर देख सकते हो ये पूरा गुलाबी जैसा लग रही है और यहाँ पर फूल भी है, थोड़ा सा ऐसा ही लगा, तो मैंने इसीलिए यही वाला कलर लगा दिया। तो फिलहाल बाथरूम में भी मैं लगा देता हूँ। चलो बढ़िया, यहाँ पर भी लग चुका है। वैसे मैं अगर सच में बोलूँ ये कलर काफी बढ़िया लग रही है। बाकी आप कमेंट कर कर बता देना कि आपको कैसा लगा। मेरे को तो बहुत बढ़िया लगा। वैसे अगर मैं अभी भी देखूँ तो मेरे पास बहुत सारे कलर्स है, लेकिन इतने कलर्स तो मैं यूज नहीं करने वाला। तो अभी फिलहाल ना मेरे को एक बार चेक करने कि मेरे पास कौन सा सामान है, और उससे पहले मैं एक बार यहाँ, अरे यार ये बार बार स्विच बोर्ड्स कहाँ चले जाते हैं यार। तो पूरा फुल डब्बा था, पता नहीं कहाँ पे चला गया, इतने सारे स्विच बोर्ड्स चले गए यार। मैं बस बाहर रख रहा हूँ, उतने ही देर में ये खत्म भी हो रहा है। वैसे मैं अगर सच में बोलूँ ये वाला रूम काफी बढ़िया लग रही है। तो फिलहाल मेरे पास बेड तो है ही, तो मैं जल्दी से यहाँ पर बेड प्लेस कर देता हूँ। और मेरे पास बेडशीट्स भी है, तो मैं सोच रहा हूँ इस बार कौन सा कलर यूज करूँ, व्हाइट वाला यूज करूँ क्या? यहाँ पर ज्यादातर ये वाली कलर मैच कर सकती है। हाँ ये देखो, ये दोनों कलर्स मैच कर रहे हैं, तो मैं यही वाला लगा देता हूँ, बढ़िया लग रही है। और साथ में मेरे पास ब्लैंकेट्स भी है, तो मैं ब्लैंकेट्स भी लगा देता हूँ। पिल्लोज भी मेरे पास काफी अच्छे वाले हैं, ये वायलेट कलर वाला लगा देते हैं। आ, ये मैच कर रहे हैं क्या? वैसे उतना बढ़िया नहीं लग रहा है। मेरे पास ऑलरेडी ना ये व्हाइट कलर वाले भी है, तो यही लगा देता हूँ। वैसे डोर्स भी मेरे पास है, बाथ टब मेरे पास नहीं है, ये मेरे को ऑर्डर करना पड़ेगा। सिंक भी मेरे पास नहीं है, आई थिंक सिंक मेरे पास शायद होनी चाहिए यार। पिछली बार मैंने जब देखा था मेरे पास एक और सिंक पड़ी थी, शायद पता नहीं क्या हो गया, या फिर चोरी हो गया क्या, पता नहीं। फिलहाल टॉयलेट भी नहीं है, टॉयलेट पेपर्स तो है, हीटर भी नहीं है, तो इसका मतलब बाथ टब चाहिए, सिंक चाहिए, टॉयलेट भी चाहिए और हीटर भी चाहिए। कर्टन्स है मेरे पास, और बाथरूम के लिए भी मेरे पास कर्टन्स है, तो ये भी लगा देता हूँ। तो कर्टन्स तो मैंने यहाँ पर लगा दिया। सीट्स भी मेरे पास नहीं है, रूम लैम्प्स ये छोटे वाले मेरे पास है, टेबल्स नहीं है, डेस्क नहीं है। ओके मेरे पास ड्रॉवर्स है, लेकिन चलो मैं एक काम करता हूँ, ड्रॉवर्स लगा देता हूँ। यार पहले मेरे को ड्रॉवर्स लगाने के बाद बेड लगानी चाहिए थी। खैर ठीक है, अभी मैं एक बार यहाँ पर कोने में लगा देता हूँ। चलो बढ़िया। ओके चलो यहाँ पर मैंने क्लॉक भी लगा दिया, कर्टन्स भी लग चुके हैं और बेड भी तुम लोग देख सकते हो, ड्रॉवर सब कुछ यहाँ पर लग चुके हैं। तो अभी मेरे को सीट्स वगैरह ऑर्डर करना है, टेबल, डेस्क, क्लोजेट, ये सारी चीजें भी ऑर्डर करना है, सिंक, बाथ टब, ये भी चीजें ऑर्डर करना है। तो मैं एक काम करता हूँ, जल्दी से इसके लिए जो भी चीजें चाहिए ना वो मैं ऑर्डर कर देता हूँ। वैसे आई थिंक अपने ऑफिस में बहुत सारे कस्टमर्स आए हैं, जितना मेरे को लगता है ये सारे चेकआउट के लिए है, तो मैं जल्दी से इनसे कीस ले लेता हूँ। हाँ ये सारे चेकआउट के लिए ही है, तो जितने भी थे उन सब का मैंने यहाँ पर कीस ले लिया, एक बार देख सकते हो काफी सारे कीस आ चुके हैं, तो मैं जल्दी से यहाँ पर लगा देता हूँ। अभी भी कुछ रूम्स है जो अभी विकेट हुए नहीं, रूम नंबर वन विकेट नहीं हुआ, कुछ ही रूम्स है मेरे हिसाब से वो भी विकेट हो जाएंगे। तो मेरे हिसाब से ये रूम्स रेडी होने में ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो अभी क्या है कि मेरे को जो भी सामान चाहिए ना वो मैं ऑर्डर कर देता हूँ। बेड ऑलरेडी है, बेडशीट्स भी है, ब्लैंकेट्स भी है, पिलोस भी है, डोर्स भी लगा दिया, सीलिंग लैंप्स तक हो चुकी है। बाथ टब मेरे को चाहिए होगा, ये वाला बाथ टब मंगवा देता हूँ, ये काफी बढ़िया रहता है। और सिंक भी चाहिए होगा, डबल सिंक ऑर्डर करते हैं, ये काफी महंगा है। टॉवल्स मेरे पास बहुत सारे हैं। टॉयलेट में ये वाला ऑर्डर कर देता हूँ, टॉयलेट पेपर मेरे हिसाब से जरूरत होंगे तो ये मैं एक्स्ट्रा ऑर्डर कर ही लेता हूँ। हीटर भी चाहिए होंगे, एकदम महंगा वाला हीटर। कर्टन्स मैंने लगा दिया। सीट्स चाहिए होंगे तो तो मैं सोच रहा हूँ इसमें कौन सा लगाऊँ। इस बार मैं सोच रहा हूँ यार सोफा लगाते हैं। हर बार मैं क्या है कि चेयर्स लगा दे रहा हूँ, तो इस बार सोफा लगाते हैं एकदम बढ़िया वाला। ये एकदम महंगा वाला है। इस बार मैं सोच रहा हूँ बड़ी रूम है तो दो लगा सकता हूँ क्या? मेरे हिसाब से दो तो काफ़ी ज़्यादा स्पेस ले लेंगे। मैं दो तो नहीं रखने वाला, एक काफ़ी होगा। चाहिए तो और एक काम करता हूँ, ये वाला सोफा मैच करेगा क्या इनको? नहीं नहीं, ये दोनों मैच नहीं करेंगे। चाहिए तो मैं कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डर कर लेता हूँ चेयर्स को। यार वैसे मैं एक चीज़ कर सकता हूँ, ये देखो ये दोनों ना मैच कर रहे हैं, ये भी मैच कर रही है और ये भी थोड़ी बहुत मैच कर रहे हैं ये दोनों, या फिर ये दोनों भी मैच कर रहे हैं, या फिर चाहूँ तो ये दोनों भी रख सकता हूँ। मतलब कुछ ही है जो मैच कर रहा है, ऐसा नहीं कि सब कुछ मैच कर रहा है। इसको अगर मैच करने वाले कोई होता तो बढ़िया होता, लेकिन इसको कुछ भी मैच करने वाला है नहीं। तो फिलहाल मैं सीट्स बाद में चूज करूंगा। अभी मैं एक काम करता हूँ, जो डेस्क है ना ये ले लेता हूँ, ये वाला बढ़िया रहता है, और साथ में ड्रेसिंग टेबल भी ले लेता हूँ और टीवी टेबल भी ले लेते हैं। ये तीनों चीज़ों मैं हमेशा ऑर्डर करता ही हूँ। नहीं तो यार मैं इस बार सोच रहा हूँ ये वाला ऑर्डर करते हैं। मैं हर बार ये दोनों यूज़ कर रहा हूँ तो इस बार ये वाला यूज़ करते हैं, ये बढ़िया लगेगा। और बार बार मैं सिर्फ वाइट कलर ही यूज़ कर रहा हूँ, इस बार मैं भी सोच रहा हूँ कुछ डिफरेंट यूज़ करते हैं। ये वाला कैसा रहेगा? I think ये भी बढ़िया ही है। टीवी की टेबल देखोगे तो यही ज़्यादा बढ़िया रहता है, या फिर ये भी रख सकता हूँ। इस बार मैं ये वाला ऑर्डर करने वाला हूँ, बार बार मैं यही यूज़ कर रहा हूँ। और डेस्क भी चाहिए होंगे, डेस्क भी मैं हर बार ये दोनों यूज़ कर रहा हूँ, तो इस बार डेस्क भी चेंज करते हैं। ये वाला डेस्क ऑर्डर करते हैं, ये बढ़िया लग रही है वैसे, नहीं तो ये भी बढ़िया लग रही है। ये वाला ही लगाता हूँ, ये काफ़ी बढ़िया लग रही है। तो अभी मेरे को इसके लिए चेयर चाहिए होगा और साथ में इसके लिए चेयर चाहिए होगा, तो मैं एक बार देख लेता हूँ। इस पर ये वाली चेयर ऑर्डर करता हूँ, ये काफ़ी बढ़िया लग रही है। और साथ में सोफा भी निकाल देता हूँ यार, ये वाला सोफा नहीं, ये वाला लगाते, हो सके तो ये मैं दो लगा देता हूँ, बढ़िया लगेगा। दूसरा वाला ये मैं लगा देता हूँ, साथ में क्लोजेट भी चाहिए होगा, ये वाला ऑर्डर कर देते हैं। तो फिलहाल गाइस जो भी चीज़ें ज़रूरी थे वो सारे मैंने यहाँ पर लगा दिया, तो मैं जल्दी से ऑर्डर कर देता हूँ। चलो बढ़िया, तो ऑर्डर तो मैंने कर दिया। I think इनका चेकआउट है शायद, तो मैं कीस भी ले लेता हूँ। ओके, फ्यूल भी खत्म होने वाली है, तो फ्यूल भी मैं ऑर्डर कर देता हूँ। तो वैसे अभी काफ़ी सारे रूम्स भी अवेलेबल हो चुके हैं, मेरे हिसाब से ये भी रेडी हो गए होंगे। हाँ थोड़े बहुत तो रेडी हो चुके हैं, तो मैं अपने दुकान को ओपन कर देता हूँ। तो फिलहाल गाइस यहाँ पर कुछ कस्टमर्स आ चुके हैं, तो मैं जल्दी से इनको रूम दे देता हूँ। ओके I think ये रूम जो है रेडी हुआ नहीं, तो मैं एक बार चेक कर लेता हूँ कौन सा रूम रेडी है। रूम टू से रेडी है, चलो ठीक है मैं इनको रूम टू दे देता हूँ। इनको भी कमरा चाहिए थर्टी सिक्स आवर्स के लिए ये, चलो ठीक है इनको भी मैंने रूम दे दिया। तो फिलहाल तो अभी कोई कस्टमर आया नहीं, तो मैं एक काम करता हूँ, I think वापस ट्रैफिक जाम तो नहीं हो गया ना। हाँ लो भाई लो, ये देखो हर बार ना ट्रैफिक जाम होता ही जा रहा, पता नहीं क्या हो रही है यार, बार बार बस ट्रैफिक जाम ही हो रही है। चलो वैसे कम से कम एक तो अच्छा चीज हुआ है, अपना ऑर्डर तो आ चुका है। तो मैं एक बार चेक कर लेता हूँ इन लोगों ने सारे सामान निकाल दिया कि नहीं। यार ये देखो ये भी खाली हो चुके हैं यार, ये स्विच बोर्ड्स जा कहाँ रहे हैं, खत्म हो रहे, पता नहीं क्या हो रहा है यार। इन लोगों ने तो अभी तक इन सारे सामान को निकाला ही नहीं। एक बार रुको, मेरे को सबसे पहले स्विच बोर्ड चाहिए होंगे, नहीं तो मेरे को अभी वापस ऑर्डर करना पड़ेगा। ये देखो भाई कहाँ पे यार, तू कर क्या रहा है? अरे यार ये बार बार ना ये स्टक होते ही रहते हैं, इन एम्प्लॉयज का अलग ही दिक्कत है। वैसे मेरे पास स्विच बोर्ड्स तो है ही, ये देखो, चलो बढ़िया है। मेरे को वैसे भी पाँच चाहिए होंगे तो मैं निकाल लेता हूँ, नहीं तो मैं सारे ही निकाल, अच्छा मैं पाँच ही ले सकता हूँ। मैं एक काम करता हूँ, ये लेकर वहाँ पर ही रख देता हूँ, नहीं तो वापस गायब हो जाएंगे। फिलहाल इनको मैं यहाँ पर लगा देता हूँ। सिंक का भी है तो मैं सिंक यहाँ पर लगा देता हूँ। टॉयलेट भी है तो टॉयलेट भी लगा देता हूँ। जो जो चीज़ें हैं ना वो सारे मैं यहाँ पर लगाने वाला हूँ। सोफा मैं सोच रहा हूँ यहाँ पर लगा देते, एकदम बढ़िया। हाँ यहाँ पर हो जाएगा एकदम, इसके सामने टीवी रहेगा। इस बार मैंने कुछ ज्यादा यार, मैंने ये दो मंगवाया था लेकिन एक ही आया, पता नहीं क्यों। मैं सोच रहा था इस तरफ ऐसा लगाऊंगा एकदम बढ़िया रहेगा, लेकिन ये पिल्लोस क्यों ग्रीन कलर वाले हैं? इस टाइप का पिल्लोस होता तो बढ़िया होता। मैं एक काम करता हूँ, ये वाला एक और मंगवा लेता हूँ। मेरे हिसाब से उन लोगों ने अभी तक नहीं निकाला होगा। एक मिनट दो यार, मैं सारी चीजें निकाल देता हूँ। नहीं यार, इन लोगों ने तो I think निकाल दिया। ये देखो जितने भी सामान है ऑलमोस्ट निकाल दिया। तो अभी इसको जाने देते, एक बार मेरे को चेक करना पड़ेगा। फिलहाल यार सबसे पहले इसको अनस्टक करनी पड़ेगी, पता नहीं कितना टाइम से है और बेकार में मेरे पैसे खा रहा है। भाई गड़बड़ हो गया वापस। अरे यार इतने बार आओगे यार, अभी तो हद ही हो गया यार। इस बार ये लोग कुछ ज्यादा ही आ रहे हैं यार, इतना पहले नहीं आते थे यार। यहाँ पर ही तुम्हें मैंने मार दिया था, अभी भी शर्म नहीं आया क्या? लो तू एक और ले यार। इसको पता नहीं मैंने कितना बार मार दिया यार, बेकार में। एक काम करता हूँ, इसको एकदम गाड़ी पे बैठेगा ना तब आकर मारूंगा, तब पता चलेगा इसे। पूरा चलने दो इसे। ओके आ गया ना, ले एकदम हेडशॉट ले तू, ले मार ही गया। अभी ये निकल जाएगा एकदम। हर बार आ रहे चोरी कर कर चले जा रहे यार ये लोग तो। अभी तो हद हो गया यार, बहुत बार आ रहे हैं। अभी तक ये दौड़ता ही जा रहा, पता नहीं कहाँ पे जाना है इसे। फिलहाल इसको मैं जल्दी से अनस्टक कर देता हूँ। और ऑफिस में भी बहुत सारे कस्टमर्स आ चुके हैं। सबसे पहले मैं उसको अनस्टक करता हूँ। I think जितना मेरे को लगता है यही है, इसको मैं एक बार अनस्टक कर देता हूँ। चलो तो फिर अभी जल्दी जल्दी से इनको मैं कमरा दे देता हूँ। ओके तो अभी जितने भी थे उन सबको मैंने कमरा दे दिया, बस ये आखिरी वाला बच गया। चलो अभी तो मैंने इसको भी कमरा दे दिया है। वैसे अभी भी कुछ रूम्स बाकी है, मैंने तो ऑफिस को ओपन करके ही रख दिया और ये तो रेडी भी हो चुके हैं, बस ये रूम को मेरे को बनाना बाकी रह गया। ओके I think इसका चेकआउट है, एक बार मैं चेक कर लेता हूँ। ओके इसका चेकआउट है तो कीस ले लेते हैं। तो अभी मैं एक बार चेक कर लेता हूँ मेरे पास सीट्स में है ना। ओके मैंने I think ये एक ही ऑर्डर किया है। तो अभी मैं एक काम करता हूँ, ये वाला सोफा ना एक और मंगवा देता हूँ, मेरे हिसाब से वैन में आ जाएगा और ज़्यादा टाइम भी नहीं लेगा। I think वापस ये ट्रैफिक जाम हो गया क्या? हाँ I think शायद हो गया। अरे यार ये क्या हो रहा है, बार बार ये लोगों का बस यही हो रही है, ये हर बार कुछ ना कुछ अंदर ड्राइवर्स पता नहीं क्या करते रहते हैं। चलो इसको अभी जाने देते हैं। तो इन लोगों को क्या हो गया अभी, ये भी क्यों ठीक से नहीं चल रहे? I think इनकी वजह से ये लोग शायद नहीं चल रहे होंगे। ये बार बार ट्रैफिक जाम हो रहा है यार, इतनी बार ट्रैफिक जाम हो रही है ना। यहाँ पर अपने पेट्रोल पंप में सेल्स ही नहीं हो रही है। देखो ये तो बहुत बेकार वाली चीज हो रही है और अपना दुकान में भी सेल्स नहीं हो रहे, काफी ग्लिचेस हो रहे हैं वैसे मैं अगर सच में बोलूँ तो। फिलहाल तो यहाँ पर एक कस्टमर आ चुका है। अच्छा है इनका चेकआउट है, मेरे को लगा ये कस्टमर था। तो फिलहाल गाइस यहाँ पर काफी सारे कस्टमर्स आ चुके हैं। तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर जितने लोग, ओके ये क्यों आया? शायद मैंने ओके किसी का बॉडी को मैंने अभी तक ये नहीं किया होगा। फिलहाल इसको पे कर देता हूँ। वैसे अभी ऑफिस को बंद करो और मैं जल्दी से जितने भी रूम रेडी हुए ये मैं दे देता हूँ। 96 आवर्स के लिए चाहिए, सिक्स हंड्रेड डॉलर्स मेरे को मिल जाएंगे तो काफ़ी बढ़िया है। वैसे अभी अभी सिर्फ 5 लोग ही बचे हैं तो मैं जल्दी से इनको कमरा दे देता हूँ और रूम्स भी ज़्यादा नहीं बचे हैं। ओके चलो मैंने इनको भी रूम दे दिया। वैसे अभी रूम नंबर 20 रेडी होने में तो टाइम लगेगा, ऑलमोस्ट अभी बन चुकी है। एक काम करता हूँ मैं बना ही देता हूँ। वैसे मेरे हिसाब से ज़्यादा देर नहीं लगेगा क्योंकि पहले से मैंने कुछ चीज़ें तो ऑलरेडी लगा दिया। तो अभी सबसे पहले I think seat चाहिए होगा। ये वाला सीट मैंने ऑर्डर कर दिया और ये आ भी चुका है। तो मैं जल्दी से यहाँ पर, हाँ, यहाँ पर लगा देता हूँ, एकदम बढ़िया लगनी चाहिए। ये भी थोड़ा सा एकदम अच्छे से प्लेस करेंगे। हाँ ये देखो एकदम बढ़िया वाली फीलिंग आ रही है, एकदम लिविंग रूम वाली फीलिंग आ रही है यार। ये और थोड़ा सा पीछे हो सकती है ना, और थोड़ा सा पीछे होगा तो और भी बढ़िया होगा। ये हीटर यहाँ पर कौन देता है यार, एकदम कोने पे देनी चाहिए था ना, एकदम बीच में दे दिया। ये जो स्पेस है ये कम हो रही है। फिलहाल मैं यहाँ पर ये वाली टेबल लगा देता हूँ, एकदम बढ़िया वाली। ये तो पूरा फैमिली रह सकती है यार, इतना बड़ा कमरा है। और फैन मैं एक यहाँ पर लगा देता हूँ और साथ में एक बड़ा सा कारपेट यहाँ पर, एकदम बढ़िया लग रही है। तो अभी क्लोजेट में कहाँ पर लगाऊं यार, यहाँ पर तो पूरा सारी चीजें मैंने लगा दिया, यहाँ पर ही बच गया। I think यहाँ पर ये शायद हाँ लग जाएगा। चलो बढ़िया। वैसा अभी ये नहीं लगता ना तो यहाँ पर तो कोई प्लेस ही नहीं है। वैसे मैं चाहूँ तो यहाँ पर लगा सकता हूँ यार, यहाँ पर लगा देता हूँ। मेरे हिसाब से यहाँ पर बढ़िया लगेगा, एकदम ट्रायंगल वाली क्लोजेट है। हाँ चलो बढ़िया, I think लग चुका है। ये तो पूरा ट्रायंगल है, अगर तुम देखोगे तो ये देखो पूरा ट्रायंगल है। तो ये क्लोजेट तो काफी अच्छे से लग चुका है। वैसे ये टेबल यहाँ पर लग जाएगा, यहाँ पर लगा देता हूँ। और इसके लिए मैंने ये वाली चेयर मंगवाया, ये बढ़िया लगेगा इसके साथ। पूरा मैचिंग मैचिंग हो गया। वैसे मैं सच में बोलूँ एकदम फ्लोर भी मैच हो रही है और ये भी मैच हो रही है। अगर किसी को भी एकदम यहाँ पर देखते हुए काम करना तो वो भी कर सकता है, बहुत ज्यादा मजा आएगा I think. और ये ऊपर नीचे भी होता रहता है तो काफी बढ़िया है। या फिर मैं सोच रहा हूँ ये वाला टेबल यहाँ पर बढ़िया नहीं लग रही है, मैं यहाँ पर लगाने वाला हूँ, एकदम कोने पे होगा। मतलब जिसको भी अगर शांति से काम करना है ना तो वो कर सकता है, एकदम शांति से, कोई तकलीफ भी नहीं होगा। वैसे मैंने ड्रेसिंग टेबल भी ऑर्डर किया, ये कहाँ पे लगाऊं? यहाँ पर ना ये बड़े सोफे मैंने लगा दिया तो काफी ज्यादा स्पेस लग चुका है। वैसे मैं चाहूँ तो यहाँ पर लगा सकता हूँ। चलो ठीक है, मैं इस बार ना यहाँ पर ही लगा देता हूँ। वैसे भी ये बड़ा नहीं है, काफी छोटा है। चलो मेरे हिसाब से अभी काफी बढ़िया लग रही है। यहाँ पर साथ में मैं एक मिरर भी लगा देता हूँ। हाँ ये इन दोनों में से कौन सा लगाऊं? ये वाला लगा देता हूँ। अरे ये मिरर नहीं लग रही है यार, पता नहीं क्यों। I think ये कर्टन्स की वजह से मिरर नहीं लग रही है। मैं एक बार ये वाला मिरर ट्राई करता हूँ। ओके हाँ यहाँ पर लग जाएगा। चलो ठीक है, मैं यहाँ पर ही लगा देता हूँ फिर। ये अगर सच में बोलूँ थोड़ा सा बढ़िया नहीं लग रही है। मैं एक काम कर सकता हूँ, फ्रिज पूरा कोने में लगा सकता हूँ तब, या फिर मैं चाहूँ तो यहाँ पर भी फ्रिज लगा सकता हूँ। यार मेरे हिसाब से जितना हो सकता है उतना अच्छा यही है कि फ्रिज नज़दीक ही होनी चाहिए, सोफा के नज़दीक होनी चाहिए। मेरे कहने के मतलब, मतलब कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह जो भी चीज़ें हैं यहाँ पर ही ले लो, और एकदम आराम से बैठकर चिल करते हुए टीवी देखते हुए आराम से पी सकते हो, तो ये काफ़ी बढ़िया वाली चीज़ है। वैसे साथ में मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर एक एक्स्ट्रा पंखा भी लगा देता हूँ। हाँ यहाँ पर लगेगा, वैसे काफ़ी कंजेस्टेड हो गया। मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर पंखा लगा देता हूँ। यहाँ पर मेरे हिसाब से बढ़िया नहीं लगेगा, मैं एकदम कोने में लगा देता हूँ, जहाँ पर उनको चाहिए वहाँ पर वो यूज़ कर सकते हैं, तो ये काफ़ी बढ़िया है। तो फिलहाल एसी काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, एसी मैं यहाँ पर लगा देता हूँ। तो गाइस फाइनली रूम नंबर ट्वेंटी भी रेडी हो चुकी है, जैसे कि तुम लोग देख पा रहे हो। फिलहाल मैं आप लोगों को एक बार अच्छे से टूर दे देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हो, अगर कुकिंग वगैरह करना है तो एकदम बैठकर आराम से कुकिंग कर सकते हैं। ओवन भी यहाँ पर है, कॉफी मशीन भी है, टोस्टर भी है, वहाँ पर तो फ्रिज भी है। और यहाँ पर ही जो भी खाने की आइटम है यहाँ से ही ले लो, एकदम आराम से बैठकर टीवी देखो, मैच देखने तो मैच देखो, जो भी टीवी शोज देखना है तो वो भी देखो, एकदम फोर के वाली टीवी है। चलो ठीक है, थोड़ी बहुत पढ़ाई वढ़ाई भी हो जाए कर कर मैंने यहाँ पर कुछ किताबें भी रख दिया है, देख सकते हो। तो किताब ले लो और आराम से बैठकर पढ़ लो, या फिर यहाँ पर बैठकर पढ़ना है तो यहाँ पर भी बैठकर पढ़ सकते हैं, या फिर यहाँ पर भी बैठकर आराम से पढ़ सकते हो। अगर यहाँ पर मेकअप वगैरह करना तो वो भी कर सकते हो, क्लोजेट भी है और बाथरूम भी एक बार देख सकते हो। वैसे मैं हैंड ड्रायर लगाना भूल गया था, है ठीक है, ये मैं बाद में लगा दूंगा। वैसे यहाँ पर बाथरूम भी देख सकते हो कितना ज्यादा बढ़िया लग रही है। टॉवल भी इसने लगा दिया है, लेकिन ये वाला टॉवल क्यों लगाया यार, इसने ये वाला टॉवल लगा दिया, मेरे हिसाब से इसका बोनस हमें ठीक से नहीं मिलेगा। वैसे भी मेरे पास काफी सारे टॉवल्स है, ये देखो। एक काम करता हूँ, ये वाला टॉवल निकालो, इसने बेकार में ये वाली टॉवल लगा दिया, ये लगा देता हूँ, नहीं तो बोनस हमें नहीं मिलेगा। फिलहाल एक काम करता हूँ, इसे बेच सकता हूँ क्या? ओके मैं इसे बेच सकता हूँ तो बेच देते हैं ना, बेकार है। और ये बॉटम भी देख सकते हो कितना ज्यादा बढ़िया है। वैसे मैंने ना इतने अच्छे से इन रूम्स को एडजस्ट किया और हर एक चीज यहाँ पर मैंने रख दिया ना, तो मेरे को नहीं लगता उन लोगों को इतना सा भी दिक्कत आएगा और काफी ज्यादा मजा भी आएगा यहाँ पर रहने में। वैसे यार आप लोग comment कर कर बताना आपको कौन सा रूम सबसे ज्यादा पसंद आया। वैसे ये सोफास ना मेरे को काफी अच्छा भी लग रहा है, लेकिन एक छोटी सी दिक्कत ये है कि यहाँ पर ना ये बहुत ज्यादा स्पेस लेते हैं, वही दिक्कत है, नहीं तो और भी बढ़िया लगेगा। वैसे मैं अगर सच में बोलूँ, ये देखने से ना मेरे को एकदम लिविंग रूम जैसा लग रहा है, उतना ज्यादा बढ़िया मेरे को तो लग रही है। बाकी आप comment कर कर बता देना। यहाँ पर हर एक चीज मैंने लगा दिया, एसी, फैन, सब कुछ, हीटर भी है, टीवी भी है, और मैंने एक एक्स्ट्रा फैन भी यहाँ पर लगा दिया। अगर जहाँ पर भी अगर उनको जरूरत है वो लगा सकते हैं। तो अभी मैं ये रूम भी दे सकता हूँ, तो जल्दी से दरवाजा बंद कर देते हैं। ओके यार, यहाँ पर इतने सारे कस्टमर्स की, ये पुलिस वापस आ गया यार, लगता है मैंने उस लाश को अभी तक लिया ही नहीं था, ये तो दूसरी बार आ गया। जल्दी से उस लाश के ऊपर मैं एसिड डाल देता हूँ। ये देखो यहाँ पर ही है। वैसे अच्छा किया मैंने इसका लाश यहाँ पर ही रख दिया, नहीं तो और एक बार ये आ जाता। फिलहाल इसके ऊपर एसिड डाल देता हूँ और ये जो है इनको बेच देता हूँ। थोड़ा टाइम रुक जाऊंगा तो इसको भी बेच सकता हूँ। चलो इसको भी मैंने बेच दिया। वैसे अभी इतने सारे कस्टमर्स आ गए, I think इन सारे का चेकआउट होगा जितना मेरे को लगता है। हाँ इनका तो चेकआउट ही है, इसका भी चेकआउट है, मेरे हिसाब से सबका ही चेकआउट ही होगा। तो मैं जल्दी से इनसे कीस ले लेता हूँ।
ओके चलो यहाँ पर जितने भी थे उनका तो मैंने कीस ले लिया है। तो अभी काफ़ी सारे रूम्स भी अवेलेबल हो गए होंगे। हाँ कुछ रूम्स तो अभी रेडी भी हो चुके हैं। तो मैं एक काम करता हूँ, अपने मोटल होटल को ओपन कर देता हूँ। तो गाइस यहाँ पर ऑफिस में भी मैंने काफ़ी अच्छे से टाइल्स लगा दिया। तुम लोग बताना कैसा लग रहा है, वैसे काफ़ी बढ़िया लग रहा है मेरे को तो। मैं सोच रहा हूँ यहाँ पर कलर्स वलर्स भी लगा देते तो और भी बढ़िया लगेगा। वैसे यहाँ पर मेरे पास कुछ सीलिंग लैम्प्स भी है। आई थिंक मैं अंदर तो डाल पा रहा हूँ, लेकिन यहाँ पर बाहर पता नहीं मैं क्यों नहीं लगा पा रहा हूँ। फिर वो मैं बाद में देखता हूँ। यहाँ पर ऑफिस में बहुत सारे कस्टमर्स आ चुके हैं, तो मैं काम करता हूँ जल्दी से इनको रूम्स दे देता हूँ और साथ में मोटल होटल को भी बंद कर देते हैं कि आपको तो सिर्फ 36 आवर्स के लिए चाहिए। चलो ठीक है। तो गाइस सिर्फ रूम नंबर 20 ही बची है और बाकी सारे रूम्स मैंने यहाँ पर दे दिया। तो ओके मैडम जी, अरे आपका तो चेकआउट है, मेरे को लगा आपको रूम चाहिए। फिलहाल मैं अपने होटल को ओपन कर देता हूँ और यहाँ पर एड्स में देख सकते हो कितने सारे पैसे यहाँ पर मेरे को मिल रहे हैं, लगभग 13,550 डॉलर्स। तो जल्दी से इसे मैं कलेक्ट कर लेता हूँ और एक बार मेरे पास कितना पैसा है ये देखो। और वैसे मैंने काफी टाइम तक ना अपने दुकान में देखा ही नहीं कितना सेल्स हुए हैं। वैसे यहाँ पर बहुत सारे सामान जो है कंप्लीट हो चुके हैं मेरे हिसाब से। ये लोग फिल कर रहे कि नहीं यार, यहाँ पर भी सारे सामान खत्म हो गए यार, पता नहीं ये लोग क्या कर रहे हैं। फिर मैं एक बार चेक कर लेता हूँ। वैसे अपने पास ये देखो ड्रिंक्स भी है, तो ये सारी चीजें तो यहाँ पर है, पता नहीं ये लोग कब लगाएंगे यार। यार यहाँ पर तो बहुत सारे हैं, ये ट्रे तो पूरा भर कर यही है और यहाँ पर भी है यार। ये लोग पता नहीं क्या करते हैं, यहाँ पर पूरा खाली है। खैर फिलहाल मैं एक बार यहाँ पर चेक कर लेता हूँ। 7,800 डॉलर्स, भाई सब बहुत सारे पैसे हैं। और यहाँ पर कितने हैं, यहाँ पर भी 2000 मेरे को मिल। अरे भाई ये कौन सी गाड़ी है? ओहो भाई लैम्बोर्गिनी लेकर जा रहे हैं यार इन लोग, तो एकदम बढ़िया वाली गाड़ी है। वैसे लैम्बोर्गिनी है या फिर फेरारी, मेरे को तो समझ में ही नहीं आ रहा। खैर ठीक है, मैं यहाँ पर पैसे कलेक्ट कर लेता हूँ। और यहाँ पर भी मैंने बहुत टाइम तक पैसे कलेक्ट किया ही नहीं, यहाँ से भी मैं कलेक्ट कर लेता हूँ। तो गाइस अभी मेरे पास ग्यारह हजार, सॉरी सॉरी ग्यारह हजार नहीं, आई थिंक ये तो एक लाख ग्यारह हजार है। एक लाख ग्यारह हजार के करीब करीब अभी मेरे पास पैसे है। तुम लोग देख पा रहे हो कितने सारे पैसे हैं, ये तो बहुत सारे पैसे हैं मेरे हिसाब से। और ऊपर से यहाँ पर जितने भी कमरे थे वो भी मैंने कंप्लीट कर दिया, सारे रूम्स रेडी हो चुके हैं। और एक एक रूम मैंने ऐसा बनाया कि बहुत ही ज्यादा बढ़िया लगेगा। जैसे कि तुम लोग देख पा रहे हो, ये रूम देखो कितना ज्यादा बढ़िया लग रही है। ऐसे रूम्स बनाने में कम से कम पांच हजार डॉलर्स तो ऐसे ही लगते हैं। और इतने सारे रूम्स को बनाने में मतलब बहुत सारे पैसे लगेंगे। और फाइनली ये वाली चीज मैंने कंप्लीट कर दिया और मेरे हिसाब से मैंने इस गेम को भी कंप्लीट कर दिया। बाकी आप comment कर कर बता देना। मेरे पास 1,11,000 के करीब करीब डॉलर्स भी है और यहाँ पर सारे कमरे मैंने कंप्लीट भी कर दिया।
और ऊपर से मैंने अपनी दुकान को सुपर मार्केट बना दिया, जैसे कि तुम लोग देख पा रहे हो। वैसे ये सारे सामान कंप्लीट हो चुके हैं, ये वापस मैं ऑर्डर कर दूंगा, वो तो बड़ी बात है नहीं। और यहाँ पर भी कुछ पैसे बन चुके हैं, ज़्यादा नहीं है, सिर्फ 500 ही है। यहाँ पर भी मैं कलेक्ट कर लेता हूँ। ओके, यहाँ पर करीब करीब 1500 बन चुके हैं। यार इनको भी फिल कर दो यार, काफ़ी टाइम हो गया। I think ये यहाँ पर फिल नहीं करते, यहाँ पर मेरे को ही फिल करना पड़ेगा। तो अभी तो मेरे पास बहुत सारे पैसे हैं और साथ में मैंने रूम्स को भी कंप्लीट कर दिया और यहाँ पर जितने भी अपग्रेड्स थे वो भी मैंने कर दिया। तो मेरे हिसाब से मैंने ऑफिशियली इस गेम को पूरी तरीके से कंप्लीट कर दिया। और अगर आपका कुछ भी चैलेंजेस है तो वो भी बता देना नीचे कमेंट्स में। वैसे ये फाइनल एपिसोड होगा motel simulator का। अपनी माइनी होटल यहाँ पर ही ख़त्म होने वाली है, क्योंकि अभी इसमें सब कुछ मैंने कर दिया, सारे रूम्स भी कंप्लीट कर दिया, अपग्रेड्स भी हो चुके हैं और ऊपर से मैंने 1,11,000 के करीब करीब मैंने पैसे भी बना लिया। तो अभी इसके बाद माइनी होटल यहाँ पर ही एंड हो जाएगा। यही आखिरी एपिसोड है, क्योंकि मैंने इस गेम को पूरी तरीके से अभी कंप्लीट कर दिया। तो यहाँ पर ये motel manager simulator series end हो जाती है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर पसंद आए तो लाइक और साथ में subscribe करना भूलना मत।